So welcome to Shukla study point. आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shukla study point में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के वीडियो के माध्यम से हम लोग चर्चा करेंगे geography के बारे में और geography के प्रथम प्रश्न पत्र से बनने वाले बहुत ही महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण लघुत्तरीय, अति लघुत्तरीय और दीर्घोत्तरीय प्रश्नों पर चर्चा करने का प्रयास किया जाएगा। यानी यह video basically doctor Ram Manohar Lohia Awadh विश्वविद्यालय में पढ़ रहे छात्र छात्राओं के लिए और ऐसे कई विश्वविद्यालय जिनकी परीक्षाएं लिखित होती हैं उन सभी के लिए बहुत महत्वपूर्ण होगा। आपको बता दूं कि ba 6th semester में अगर आप हैं और आपका सब्जेक्ट भूगोल है यानी geography है तो उसमें आपको दो पेपर पढ़ने पड़ेंगे ba के 6th semester में, जिसमें से आपका पहला पेपर होता है geography of India. तो geography of India से बनने वाले बहुत ही महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्नों को आज के वीडियो के माध्यम से हम लोग जानेंगे, ठीक है। तो आइए जानने का प्रयास करते हैं कि geography of India या इंडियन geography से कौन-कौन से प्रश्न आपकी परीक्षा में बन सकते हैं। ये क्वेश्चंस आपकी परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो आप इन प्रश्नों के माध्यम से रिवीजन कर सकते हैं कि भाई कौन-कौन से प्रश्न आने वाले। इसके पहले भी मैंने model paper और mahasangram वीडियोस दे रखी हैं, तो अगर आपने उनको नहीं देखा तो उनको भी आप देख सकते हैं। बाकी हो सकता है कि एक आध model paper में और या एक आध वीडियो और आपको प्रोवाइड करवाऊँ जो कि आपकी परीक्षा के लिए बहुत ही बेहतर हो, ठीक है। चले, पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप देखेंगे। पहला प्रश्न है, भारत में सिंचाई के साधनों का नाम उल्लेख कीजिए। यानी कि जो सिंचाई के साधन हैं भारत में वो एक प्रकार से क्या-क्या रहे हैं। सबसे पहली बात, भारत की मानसूनी वर्षा अनियमित, अनिश्चित तथा अनि-, अनियंत्रित होती है। मतलब कि भारत में जो मानसूनी वर्षा होती है वो कभी ज़्यादा होती है, कभी कम होती है, कभी एक प्रकार से बहुत ज़्यादा हो गई, कभी बहुत कम हुई, बहुत ज़्यादा हो जाती है तो बाढ़ की सिचुएशन हो जाती है और जल भराव की समस्या उत्पन्न हो जाती है। लेकिन जब बहुत कम वर्षा होती है, जैसे अब की बार आप देख रहे हैं मानसून आया है, कल परसों से आप देखते हैं बारिश हो रही है, लेकिन इससे पहले बहुत ज़्यादा एक प्रकार से जो है सूखे जैसी स्थिति बनी हुई थी, लेकिन अब एक दो दिनों से थोड़ा बहुत बारिश शुरू हुई है, ठीक है। हमारे इधर तो शुरू हुई है, अब आपके उधर शुरू हुई हो कि ना शुरू हुई हो ये मैं नहीं जानता, लेकिन हाँ अवध के प्रांत में बारिश जो है ये शुरू हुई है पिछले दो दिनों में। अतः कृषि प्रधान देश होने के नाते यहाँ सिंचाई की आवश्यकता लगातार लगती है, चूँकि जब मानसूनी वर्षा जो होती है वो एक प्रकार से अनियमित, अनिश्चित और अनियंत्रित है, इसलिए सिंचाई के साधनों की ज़रूरत पड़ती है। चूँकि भारत एक कृषि प्रधान देश है, भारत में खेती वगैरह खूब दबा के होती है, तो भारत में सिंचाई के प्रमुख साधन एक प्रकार से जो हैं वो कई सारे हैं, जिनमें पहला है कुआं। पहले हम लोग कुआं से सिंचाई करते थे। कुओं में खास करके नलकूपों के द्वारा सिंचाई होती है। नलकूप वगैरह जैसे कि इंजन जिसको बोलते हैं, कुआं यानी कि बोरिंग करके हम लोग जब एक प्रकार से बोरिंग करते हैं और बोरिंग करने के बाद में फिर वहाँ से भूमिगत जल जो बाहर पृथ्वी के अंदर जल है उसको बाहर निकालते हैं बोरिंग के माध्यम से। कपटी और जाली तमाम प्रकार की बोरिंग के प्रकार होते हैं। अब खेती मैं भी करता हूँ तो मुझे पता है। तो उसमें क्या होता है, ये जो एक प्रकार से बोरिंग होती है तो उससे क्या होता है, जल बाहर आता है और उसके बाद में क्या होता है, वही इंजन के माध्यम से बाहर निकलता है।
दूसरा, तालाबों के द्वारा सिंचाई की जाती है, यानी तालाब के पानी से सिंचाई। और तीसरा होता है नहरों के माध्यम से सिंचाई करी जाती है। तो तालाब, नहर और कुआं यानी कि नलकूप वगैरह, यानी इंजन के माध्यम से। जैसे आजकल तो बिजली के मोटर भी चल चुके हैं जिससे लोग सिंचाई करते हैं। तो ये तीन माध्यम होते हैं सिंचाई के बेसिकली वर्तमान में। पहले तो तमाम प्रकार के सिंचाई के ऐसे ढेकुली और तमाम प्रकार के ऐसे ऐसे उलझाने वाला होता था जिसको पकड़ करके जो है कुआँ से पानी निकालते थे लोग। तो अब कुआँ से उस तरीके की विधि नहीं, कुआँ मतलब कि बोरिंग करके अंदर एक प्रकार से पाइप डाल देते हैं और उसी पाइप से एक प्रकार से इंजन स्टार्ट करते हैं, हंडे लगाओ, घन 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 घन, इंजन स्टार्ट, पानी चालू, ठीक है। तो ये तीन साधन है बेसिकली भारत में सिंचाई के, ठीक है। आगे देखते हैं, दूसरा क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है। दूसरा प्रश्न है, हरित क्रांति से आप क्या समझते हैं? तो देखिए, अमेरिकी विद्वान हैं डॉक्टर विलियम गैड, उन्होंने सबसे पहले हरित क्रांति शब्द का प्रयोग किया था और उन्होंने अधिक उपज देने वाली किस्मों के प्रयोग का उल्लेख खास करके हरित क्रांति शब्द के संदर्भ में किया था। यह जैव प्राविधिकी विकास के विकास का प्रथम चरण हरित क्रांति माना जाता है। चतुर्थ पंचवर्षीय योजना में भारत में कृषि विकास के लिए नई रणनीति के अंतर्गत अनेक कार्यक्रम चलाए गए और हरित क्रांति का सूत्रपात उसी से, वहीं से हुआ है। भारत में हरित क्रांति के जनक का जो श्रेय दिया जाता है वो डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन को दिया जाता है। डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन, ठीक है, स्वामीनाथन जो हैं ये भारत में हरित क्रांति के जनक माने जाते हैं, ठीक है। और विश्व स्तर की अगर बात की जाए तो विश्व में एक प्रकार से हरित क्रांति के जनक जो माने जाते हैं वो कौन माने जाते हैं? वो हैं भैया नॉर्मन बोरलाग, ठीक है। क्या नाम है उनका? नॉर्मन बोरलाग उनका नाम है, ठीक है। ये बात आप ध्यान रखेंगे। तो विश्व स्तर पर हरित क्रांति के जनक कौन है? नॉर्मन बोरलाग। और भारत में हरित क्रांति के जनक कौन है? तो डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन, ठीक है, ध्यान रखेंगे। हरित क्रांति में हुआ क्या? हरित क्रांति में क्या हुआ कि अधिक उपज वाली किस्में जो बीज हैं उनका एक प्रकार से प्रयोग होने लगा, यानी कि ऐसे गेहूं बोए जाने लगे, ऐसे चावल के बीजों का एक प्रकार से सूत्रपात हुआ जिनमें, जिनको बोने से ज़्यादा एक प्रकार से उपज होने लगी, ठीक है। दूसरी बात, उन्नत बीज आए मार्केट में, रासायनिक उर्वरकों का प्रयोग होने लगा, सघन कृषि कार्यक्रम चालू हुआ, यानी कि कम ज़मीन में ज़्यादा उपज की जाने लगी। इसके अलावा लघु सिंचाई योजनाएं चलाई चला चलाई गई, जो कि एक प्रकार से कम समय में और कम सिंचाई करनी हो तो एक प्रकार से और कम समय में हो जाए तो लघु सिंचाई योजनाएं बहुत सारी आई। इसके अलावा कृषि शिक्षा और अनुसंधान काम बहुत सारे हुए, तमाम प्रकार के अनुसंधान संस्थान खोले गए जो कि कृषि को लेकर के तमाम प्रकार के रिसर्च और तमाम प्रकार के शोध करते हैं। कृषि शिक्षा को बढ़ावा दिया गया। इसके अलावा पौध और भूमि संरक्षण किया गया। पौध माने होता है जैसे कि वृक्षारोपण किया गया, वनों की कटाई कम करी गई, ठीक है, और भूमि संरक्षण किया गया। भूमि की जो एक प्रकार से क्षमता है उर्वरक उसको कम करने का मतलब उसको अधिक बढ़ाने का प्रयास किया गया। भूमि की जो कटाई है उसको रोकने का प्रयास किया गया, मृदा अपरदन को रोकने का प्रयास किया गया। ये तमाम प्रकार के काम जो है हरित क्रांति के द्वारा किए गए, जिसके कारण से उपज में बढ़ोतरी हुई।
प्रश्न नंबर तीन है, भारत में उर्वरक उद्योग बताएं। तो देश में प्रथम सुपर फास्फेट संयंत्र जो लगा वो रानीपेट में लगा, तमिलनाडु में पड़ता है, उन्नीस सौ छियानबे में, सॉरी उन्नीस सौ छः में किया गया था। सिंथेटिक अमोनिया तथा अमोनियम सल्फेट या अमोनिया सल्फेट का उत्पादन क्रमशः 1944 में सिंथेटिक अमोनिया का और अमोनिया सल्फेट या अमोनियम सल्फेट उन्नीस सौ सैंतालीस में प्रारंभ किया गया बनाया जाना। भारत में सहकारी स्वामित्व वाले पहले उर्वरक कारखाने की स्थापना उन्नीस सौ इक्यावन में हुई थी बिहार में, खास करके सिंदरी में। किंतु उर्वरक उद्योग का विकास हरित क्रांति के दौरान ही हुआ था। हरित क्रांति कब आई थी? उन्नीस सौ सड़सठ अड़सठ के दौरान हरित क्रांति आई थी भारत में, ठीक है। तो इसके अलावा नाइट्रोजनी और फास्फेट उर्वरकों का एक प्रकार से उत्पादन एक प्रकार से होने लगा, जो वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन बावन में क्रमशः पचासी एवं तिरासी हज़ार टन था। वर्ष दो हज़ार दस ग्यारह में बढ़ करके दो सौ अट्ठारह दशमलव आठ और एक सौ इक्कीस लाख मीट्रिक टन हो जाता है, जो एक प्रकार से ये नाइट्रोजनी फास्फेट उर्वरक है इनका उत्पादन। इस उत्पादन वृद्धि के साथ भारत विश्व का तृतीय बृहत्तम नाइट्रोजन उत्पादक देश बन गया। फास्फेट उर्वरकों का सातवां बृहत्तम उत्पादक देश भारत बनकर के उभरा है। यहाँ पर ये बातें हमको पहले से पता है कि भारत में पोटास उर्वरकों के उत्पादन की कमी है। इसके लिए देश को आयातों पर एक प्रकार से निर्भर मतलब कि सौ परसेंट भारत से जो एक प्रकार से जो पोटास है, पोटास, ठीक है, उर्वरक होता है पोटास एक, तो पोटास भारत में नहीं होता, कुछ भी नहीं होता। तो ये एक प्रकार से विदेशों से हम लोग आयात करते हैं, आयात माने खरीदते हैं। उसके बाद में सौ परसेंट हम विदेशों के आयात पर ही निर्भर हैं, यानी कि जब हम खरीदेंगे तभी हमारे पास पोटास होगा। तो potash, di ammonium sulphate, potash और तमाम प्रकार के उर्वरक होते हैं जो कि मिट्टी की उर्वरक क्षमता को बढ़ाते हैं, लेकिन लगातार प्रयोग से मिट्टी की उर्वरक क्षमता भी क्षीण होती है, ठीक है। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन, चौथा नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। मृदा अपरदन क्या है? मृदा माने होता है माटी या मिट्टी, अपरदन माने होता है उसका कट करके बहना, यानी मृदा अपरदन का सीधा सीधा मतलब होता है मिट्टी का कट करके बहना। अब मिट्टी उड़ करके भी कहीं अलग जा सकती है और कट करके बह भी सकती है। अब पानी के साथ अगर पानी अपरदन करेगा, ठीक है, तो मिट्टी कट करके बहेगी, तो वो हो जाएगा मृदा मृदा अपरदन। लेकिन अगर मिट्टी हवा बहुत तेज़ चल रही हो इस इलाके में और हवा से मिट्टी उड़ जाए और दूसरे स्थान पर जा कर के गिर जाए, तो हवा का एक प्रकार से हवा के द्वारा मिट्टी का एक स्थान से उड़ करके दूसरे स्थान पर जा कर के गिरना, ये एक प्रकार से क्या कहलाता है? तो यहाँ से मिट्टी का उड़ जाना अपरदन कहलाता है, मिट्टी का हट जाना अपरदन कहलाता है। लेकिन वही जब मिट्टी हवा उड़ा करके मान लेते ले जा रही है और किसी दूसरे स्थान पर जब छोड़ती है तो उस छोड़ने की प्रक्रिया को निक्षेपण कहते हैं। मैंने इसको फर्स्ट सेमेस्टर में आपको भौतिक भूगोल जब मैं पढ़ा रहा था तो उसमें मैंने आपको समझाया था, ठीक है, निक्षेपण वो होता है। तो मृदा अपरदन बेसिकली वो होता है जल और वायु दो तत्वों के माध्यम से ये प्राकृतिक कारक हैं मृदा अपरदन के, जल और वायु।
मानवीय और जंतुओं के हस्तक्षेप से भी मिट्टी की ऊपरी परत हट जाती है। मृदा अपरदन अथवा भूमि कटाव उसी को कहते हैं जब मिट्टी की ऊपरी परत कट करके बह जाए या हट जाए। एक प्रशासनिक अनुमान के अनुसार भारत में प्रति वर्ष मतलब एक वर्ष में या हर साल 120 करोड़ मीट्रिक टन मिट्टी जो है धरातल के ऊपरी भागों में, ऊपरी भागों से जल के द्वारा बह करके व्यर्थ मतलब कि व्यर्थ कर दी जाती है, मतलब कि बह जाती है जल के द्वारा। मृदा क्षरण की यह मात्रा विश्व में प्रतिवर्ष हो रहे मृदा अपक्षरण का लगभग 20% है, यानी 20% मृदा अपरदन केवल भारत में ही आपको दिखाई पड़ रहा है। और ये दो रूपों में बेसिकली होता है, एक तो परत अपरदन, परत अपरदन का मतलब कि ऊपरी परत जो है मिट्टी की बह जाए, और दूसरा होता है अवनालिका अपरदन। अवनालिका मतलब कि ऐसे एक पूरी इस एरिया का पूरी मिट्टी कट करके बह जाए, पूरा गड्ढा हो जाए इस तरीके से। तो ये इस तरीके के दो अपरदन। परत अपरदन मुख्यतः एक प्रकार से हिमालय हिमालय पर्वतीय भागों में तथा अवनालिका अपरदन पठारी भागों में आपको देखने को मिलता है, ठीक है। यानी हिमालयी पर्वतीय इलाकों में परत अपरदन होता है, एक परत की परत निकल जाती मिट्टी। अवनालिका अपरदन में पठारी इलाकों में, खास करके मध्यवर्ती भाग में भारत के, जहाँ पर पठार पाए जाते हैं वहाँ पर होता है। पांचवा क्वेश्चन आप देखेंगे, जनसंख्या घनत्व से क्या तात्पर्य है। अब जनसंख्या घनत्व की अगर बात की जाए, जनसंख्या घनत्व क्या है? बेसिकली जनसंख्या घनत्व की अगर बात की तो जन जनसंख्या घनत्व प्रतिवर्ष किलोमीटर क्षेत्रफल में निवास कर रहे व्यक्तियों की संख्या को प्रदर्शित करता है। जनसंख्या घनत्व की अगर बात की जाए तो जनसंख्या घनत्व मानव और भूमि का अनुपात होता है। यानी कि मान लेते हैं एक किलोमीटर का हम एक दायरा फिक्स करें, एक किलोमीटर हम एक प्रकार से उत्तर दिशा की ओर हम आगे बढ़े, फिर उसके बाद में दाएँ मुड़े और एक किलोमीटर चले गए, फिर एक प्रकार से दाएँ मुड़े एक किलोमीटर आए और फिर दाएँ मुड़े एक प्रकार से एक किलोमीटर चले आए। इस तरीके से हम यहाँ पर पहुँच जाएंगे। यानी एक किलोमीटर ये, ठीक है, वन किलोमीटर ये, वन किलोमीटर ये, ठीक है, और वन किलोमीटर ये, यानी कि एक किलोमीटर का अगर हम दायरा फिक्स करें तो इन सभी बीच मतलब इसके बीच में जितने लोग रहेंगे वो एक प्रकार से क्या हो जाएगा, जनसंख्या घनत्व ये हो जाएगा। यानी एक वर्ग किलोमीटर में, एक वर्ग किलोमीटर में कितनी जनसंख्या रहती है तो इसी को वर्ग किलोमीटर कहते हैं। और इतने बीच में, इतने एरिया में कितने लोग रहते हैं वही जनसंख्या घनत्व होता है। इसीलिए इसको प्रति वर्ग मीटर में नापते हैं या वर्ग किलोमीटर में नापते हैं। किसी प्रदेश के क्षेत्रफल और जनसंख्या के बीच में जो पारस्परिक अनुपात होता है उसे जनसंख्या घनत्व कहा जाता है। जनसंख्या घनत्व निकालने का सूत्र होता है क्या? जनसंख्या घनत्व बराबर किसी क्षेत्र की कुल जनसंख्या, मान लेते हैं किसी क्षेत्र में जनसंख्या जो है सौ लोग रहते हैं और उस क्षेत्र का क्षेत्रफल जो है वो एक प्रकार से कितना है, वो मान लेते हैं पच्चीस वर्ग किलोमीटर है, ठीक है। पच्चीस वर्ग किलोमीटर जो है यानी कि पच्चीस जो है किलोमीटर स्क्वायर है और एक प्रकार से उस क्षेत्र की जनसंख्या सौ लोग उसमें रहते हैं। तो इसका पच्चीस एकम पच्चीस, पच्चीस चौको सौ, यानी कि वहाँ का एक प्रकार से जो जनघनत्व होगा चार होगा, यानी कि एक प्रकार से जनघनत्व कितना है वहाँ का चार है। सामान्यतः जनसंख्या घनत्व की अगर बात की जाए तो जनसंख्या घनत्व प्रतिवर्ष मतलब प्रतिवर्ग किलोमीटर में, यानी एक किलोमीटर में निवा मतलब एक किलोमीटर में निकाला जाता है किसी प्रदेश का जनसंख्या घनत्व। इस तथ्य को प्रदर्शित करता है कि उस प्रदेश में उपलब्ध संसाधनों का उपयोग मतलब कितने व्यक्तियों के द्वारा किया जा रहा है। कुल मिलाकर के जनघनत्व वो होता है, ठीक है।
ये होता है जनघनत्व, ठीक है। आगे देखते हैं, bharat ka bhugol पढ़ रहे हैं और भारत के भूगोल के बारे में आपको मैप के बारे में भी जानना होगा, तो अभी मैप के बारे में मैं समझा दूंगा, ठीक है, कि मैप का कैसे अध्ययन किया जाता है। और मैप में बेसिकली जब एक प्रकार से आप, एक प्रकार से जब भारत के एक प्रकार से जो धरातलीय प्रदेश हैं या एक प्रकार से भौतिक प्रदेश हैं जिनकी संख्या पाँच है, उनके बारे में अध्ययन करते हैं, तो उसके बारे में भी मैं अभी एक मैप के माध्यम से आपको समझा दूंगा, ठीक है। तो परेशान होने की बिल्कुल आपको ज़रूरत नहीं है। छठा क्वेश्चन है, पश्चिमी विक्षोभ क्या है? पश्चिमी विक्षोभ जो होता है या इसी को वेस्टर्न डिस्टर्बेंस बोलते हैं, ठीक है। भारतीय उपमहाद्वीप के उत्तरी इलाकों में सर्दियों के महीने में, ठंडियों में जब तूफान या बारिश होती है ठंडी के महीने में, तो पश्चिमी विक्षोभ के कारण से वो बारिश होती है, ठीक है। इसी को लौटता मानसून भी लोग कहते हैं, क्योंकि जब ये मानसून इधर से अभी आया है मानसून, अभी मानसून जाएगा और भूमध्य सागर में एक प्रकार से वहाँ तक पहुँचेगा, उसके बाद में कुछ मानसून रुका होता है पश्चिमी विक्षोभ, तो उधर से फिर से मानसून जब लौटेगा तो एक प्रकार से वो क्या हो जाएगा, वो ही ठंडी इलाकों में तक आएगा ठंडी समय में, तो वो जब बारिश होती है तो उसी को बोलते हैं पश्चिमी विक्षोभ की बारिश। वायुमंडल की ऊंची तहों में भूमध्य सागर, आंध्र महासागर और कुछ हद तक कैस्पियन सागर से नमी लेकर के उसे अचानक वर्षा और बर्फ़ के रूप में उत्तर भारत, पाकिस्तान और नेपाल पर गिरा देता है। उत्तर भारत में रबी की फसल के लिए, विशेष करके गेहूं के लिए, यह तूफान अति आवश्यक होता है। पश्चिमी विक्षोभ का भारत में प्रवेश पश्चिमी जेट प्रवाह के द्वारा होता है। शीतकाल में रात्रि के तापमान में वृद्धि इन विक्षोभों के आने का पूर्व संकेत माना जाता है। तो कुल मिलाकर के ये ठंडी के महीने में बारिश आती है और इस तरीके से ये पश्चिमी विक्षोभ के कारण से ही आती है बारिश। बेसिकली भूमध्य सागर और अरब सागर से मानसून या तूफान उठता है और आकर के बरस जाता है। सातवां क्वेश्चन है, जनसंख्या विस्फोट क्या है? देखिए, जनसांख्यिकीय संक्रमण की द्वितीय अवस्था को जनसंख्या विस्फोट या संक्रमण की अवस्था कहते हैं। जब जनसंख्या बहुत ज़्यादा हो जाती है, यानी कि एक प्रकार से जिसमें बोलते हैं कि उत्पादन के साधन कम है और जनसंख्या उससे ज़्यादा हो जाती है, तो उसी को जनसंख्या विस्फोट कहते हैं। बहुत ज़्यादा जनसंख्या हो जाना। उच्च जन्म दर यानी जन्म बहुत हो रहा है और घटती मृत्यु दर यानी मृत्यु बहुत कम हो रही है। इस अवस्था की प्रमुख विशेषता होती है किसकी? जनसंख्या विस्फोट की। सामान्यतः जन्म दर चालीस से पचास प्रति हज़ार एवं मृत्यु दर पंद्रह से बीस प्रति हज़ार के बीच होती है इसमें, यानी कि चालीस से पचास एक मतलब कि प्रति हज़ार मृत्यु दर है, ठीक है, एक दिन में, या फिर एक प्रकार मृत्यु दर पंद्रह से बीस हज़ार प्रति के बीच है। विश्व के अधिकतर विकासशील देश इसी अवस्था में है, जहां चिकित्सा सुविधा के विस्तार से मृत्यु दर में तो कमी आई है, क्योंकि डॉक्टर वगैरह हो गए तो इससे मृत्यु दर में कमी आई है, परंतु सामाजिक आर्थिक परिस्थितियों में विशेष अंतर नहीं होते होने के कारण से जन्म दर में अपेक्षित कमी नहीं आई है। यहाँ पर जन्म दर लगातार हो रहे हैं। उदाहरण के रूप में Africa, Latin America, Myanmar, Laos, Indonesia, Iran, Saudi Arab आदि इस अवस्था में आते हैं। ये सब एक प्रकार से जनसंख्या विस्फोट की अवस्था में इस समय है। वैसे भारत में तो जनसंख्या विस्फोट हो ही चुका है पहले से ही।
आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन है, प-, आ, आठवां नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, थार का मरुस्थल। थार मरुस्थल के बारे में कुछ बताएं। थार के मरुस्थल की अगर बात की परीक्षा में प्रश्न आ सकता है, थार मरुस्थल क्या है? मरुस्थल होता है, मरु माने होता है मरी हुई, स्थल माने भूमि, ऐसी भूमि जो कि मरी हुई है, यानी कि जिसमें उर्वरता बिल्कुल भी नहीं है, यानी कि उसमें आप कुछ भी बीज बोएंगे कुछ नहीं होगा, वहाँ पर हरे भरे पेड़ पौधे भी बड़े बड़े नहीं होते, नागफनी वगैरह जैसी चीज़ें होती हैं, कटीले पौधे होते हैं, ऐसे पौधे होते हैं मरुस्थलों में जो कि एक प्रकार से कांटेदार होते हैं, जिनकी पत्तियाँ बड़ी पतली पतली होती हैं। मदार के वृक्ष वहाँ पर आपको मिलेंगे जो कि, अ, जो है नमी को बहुत देर तक एब्जॉर्ब करते हैं, धारण करने की क्षमता रखते हैं। और थार मरुस्थल भारत के उत्तर पश्चिम में तथा पाकिस्तान के दक्षिण पूर्व में स्थित है। यह अधिकांश तो राजस्थान में है। राजस्थान में थार का मरुस्थल बेसिकली ज़्यादा से ज़्यादा भाग थार मरुस्थल का राजस्थान में है, परंतु कुछ भाग हरियाणा और पंजाब, गुजरात और पाकिस्तान के इलाकों में भी पड़ता है। कुछ सिंध और पंजाब के प्रांतों में पड़ता है पाकिस्तान के, ठीक है। अरावली पहाड़ी के पश्चिमी किनारे पर थार मरुस्थल स्थित है। यह मरुस्थल बालू के टिब्बों से ढका हुआ है, एक तारंगित मैदान के रूप में दिखाई पड़ता है। थार मरुस्थल अद्भुत है। गर्मियों में यहाँ की रेत जो है उबलती है एकदम से। इस मरुभूमि में लगभग बावन डिग्री सेल्सियस तक तापमान रिकॉर्ड किया गया है। अभी हाल फिलहाल में एक फौजी ने देखा होगा कि उसने एक प्रकार से उसी पर पापड़ वगैरह तल करके खा लिया, पापड़ या कुछ अंडा वगैरह बना करके खा लिया, तो भाई इतनी तापमान वहाँ पर बालू में होता है कि भाई वो चीज़ें पक जाती हैं, मतलब बहुत ज़्यादा तापमान होता है, बावन डिग्री सेल्सियस कम नहीं, बहुत ज़्यादा है। अपने यहाँ पर तिरालीस पैंतालीस डिग्री सेल्सियस तापमान होता है, तो उसी में एक प्रकार से इतना ज़्यादा दिक्कत आती है कि लोग भीग जाते पसीने से। आप सोचो वहाँ पर बावन डिग्री सेल्सियस और वहाँ पर आप बालू में चल नहीं पाओगे, जबकि सर्दियों में तापमान शून्य से नीचे चला जाता है। यानी जो मरुस्थल होते हैं, बालू होती है, वो उष्मा के अच्छे एक प्रकार से क्या होते हैं, उसमें क्या होता है कि भाई गर्मियों के महीने में, यानी दिन में आप देखेंगे, दिन में जब गर्मी होगी, गर्मी के दिनों में एक प्रकार से तापमान अपने पीक पर होगा, लेकिन ठंडी के दिनों में क्या हो जाएगा, बालू बहुत ज़्यादा ठंड हो जाएगी। यानी कि ये जितना ज़्यादा एक प्रकार से सूर्य की प्रकाश को रोकते हैं, मतलब कि खींचते हैं, उतने ही जल्दी छोड़ भी देते हैं, यानी कि इसको धारण नहीं कर पाते ये लोग, ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। आगे देखते हैं, सर्द जबकि सर्दियों में तापमान यहाँ पर शून्य चला जाता है, शून्य के नीचे भी, जिसका मुख्य कारण है कि यहाँ की बालू रेत जल्दी गर्म और जल्दी ठंडी हो जाती है। गर्मियों में मरुस्थल की तेज गर्म हवाएं चलती रहती हैं, जिन्हें लू कहते हैं। गर्मियों में रेत के टीलों को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाती हैं ये जो बर्फ़, मतलब कि ये जो हवाएं चलती हैं लू, और टीलों को नई आकृतियाँ प्रदान करती हैं। गर्मी ऋतु में यहाँ पर तेज आंधियाँ चलती हैं जो रेत के बड़े बड़े टीलों को दूसरे स्थानों पर ढकेल देती हैं, जिससे यहाँ पर मरुस्थलीकरण की समस्या बढ़ गई। मरुस्थलीकरण मतलब कि लगातार एक प्रकार से राजस्थान के दूसरे इलाकों में भी मरुस्थलकरण की भूमि लगातार बढ़ती जा रही, चूँकि इससे क्या होता है कि हवाएं बड़ी जब चलती हैं, लू हवाएं चलती हैं, लू आपके एरिया में भी चलती है, तो लू जब चलता है तो वहाँ से हवाएं इतनी प्रबल होती हैं कि वो बालू उड़ा लेती हैं और जा कर के कहीं पर छोड़ देती है दूसरे स्थान पर। तो बालू का स्तूप या तमाम प्रकार की ऊंची ऊंची आकृतियाँ या जो उपजाऊ मिट्टी उसके ऊपर एक परत जमा देती हैं। तो कुल मिलाकर के ये मरुस्थल बनाने में या मरुभूमि बनाने में जो ये लू चलती है बड़ी एक प्रकार से उपयोगी होती है, मतलब कि मरुस्थल बनाने के लिए एक प्रकार से मरुस्थल बनाने में ये भूमिका निभाती है, ठीक है। हालांकि मरुस्थल कोई अच्छी चीज़ नहीं है। अगला प्रश्न, मृदा संरक्षण के उपायों का उल्लेख कीजिए। मृदा संरक्षण, मृदा माने माटी, संरक्षण माने बचाना, मृदा की उर्वरक क्षमता को बचाना, मृदा की क्वालिटी को बताना बचाना, मृदा को कट करके बहने से बचाना यानी मृदा अपरदन को बचाना, ये सब मृदा संरक्षण में शामिल होता है। मृदा संरक्षण के कई उपाय महत्वपूर्ण हैं। पहला उपाय है पहाड़ी ढालों, बंजर भूभागों तथा नदियों के किनारे उपयोगी वृक्ष लगाए जाएं। जब आप पहाड़ी ढालों पर वृक्ष लगाओगे तो उससे क्या होगा, पहाड़ी ढालों पर जब पानी बरसेगा तो जब पानी बहुत तीव्र गति से बहता है तो वृक्ष के जब लगे होंगे तो वहाँ पर कुछ मिट्टी या कुछ चीज़ें रुकेंगी, पूरा नहीं बह पाएगा। बंजर भूभागों और नदियों के किनारे अगर वृक्ष लगाए जाएंगे या झाड़ियाँ होंगी तो उससे क्या हो जाएगा, मिट्टी कट करके बह नहीं पाएगी, रुक जाएगी उसमें फंस करके। दूसरी बात, फसलों का हेर फेर किया जाए, यानी कि जब भी आप फसल बोएं खेतों में तो अलग अलग फसल बोएं, ठीक है। ढालू भूमि पर सीढ़ी नुमा खेत बनाएं और कृषि करें इस तरीके से, यानी जैसे कि आप देखते हैं चाय वगैरह की खेती करी जाती है, सीढ़ी नुमा कृषि करके सीढ़ी बना बना करके ढालू एरिया पर, ताकि जो है आपकी जो उर्वरक क्षमता है वो बहे ना। चूँकि अगर मिट्टी का अपरदन हो जाएगा तो इससे क्या हो जाएगा, मिट्टी की जो ऊपरी परत होती है वो बह जाएगी, और चूँकि मिट्टी की ऊपरी परत ही एक प्रकार से उपजाऊ होती है, जब वो बह जाएगी तो एक प्रकार से उतनी उपजाऊ चीज़ें नहीं बचेंगी। तीव्र जल प्रवाह को रोकने के लिए खेतों की मेड़बंदी बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा अनियंत्रित पशुचारण पर रोक लगाई जाए, यानी कि जो एक प्रकार से बिना कंट्रोल के पशुओं को चराया जाता है विभिन्न स्थानों पर, इससे घास फूस या झाड़ियाँ जो वृक्ष होते हैं वो सब नष्ट हो जाते हैं, इससे मृदा अपरदन जो होता है वो अपने चरम पर पहुंच जाता है। दसवां क्वेश्चन आप देखेंगे, नगरीकरण से आप क्या समझते हैं। नगरीकरण, नगरीकरण का मतलब होता है कि जब एक कस्बा या एक गांव नगर की ओर अग्रसर होता है, नगर बनने की ओर, वही प्रक्रिया। तो नगरीकरण एक प्रक्रिया है जिसमें जनसंख्या का ग्रामीण क्षेत्रों से नगरों की ओर स्थानांतरण, नगरों की संख्या में वृद्धि, पूर्णता विद्यमान नगरों की सीमा व जनसंख्या में वृद्धि तथा अर्थव्यवस्था में गैर प्राथमिक क्षेत्र के प्रसार तथा विकास की प्रक्रिया सम्मिलित है। गैर प्राथमिक क्षेत्र का मतलब होता है जैसे कि ऐसा क्षेत्र जो कि कृषि, पशुपालन, वन उद्योग इनसे अलग हो, यानी कि उद्योगों की तरफ जब जनता अग्रसर होती है और जाती है, भागती है, दौड़ती है, तो वो चीज़ें, ठीक है। यहाँ पर देखेंगे सामान्यतः जब पार, मतलब कि पारंपरिक ग्रामीण अर्थव्यवस्थाओं का रूपांतरण आधुनिक औद्योगिक अर्थव्यवस्थाओं में होने लगता है तो नगरीकरण की प्रक्रिया प्रारंभ हो जाती है। नगरीय समाजशास्त्री माने जाते हैं किंग्सले डेविस महोदय। उन्होंने कहा कि नगरीकरण मानव की सामाजिक क्रांति में एक नवीन और आधारभूत कदम है। सामान्यतया ग्रामीण जनसंख्या का नगरीय जनसंख्या में रूपांतरण ही नगरीकरण कहलाता है। जब गांव की जनसंख्या नगरों की ओर प्रवास करने लगे, ठीक है, तो जान जाइए कि नगरीकरण की प्रक्रिया हो रही है। ये कई कारणों से लोग जाते हैं नगरीकरण की प्रक्रिया में, चूँकि कभी-कभी क्या होता है कि भाई गांव वगैरह में रोजगार नहीं होते तो रोजगार की दृष्टि से जाते हैं लोग बाहर, ठीक है। दूसरी बात, लोग एक प्रकार से इसलिए बाहर जाते हैं चूँकि लोगों को एक प्रकार से प्राथमिक व्यवसाय करते करते थक जाते हैं, कृषि और खेती करते करते थक जाते हैं, पशुपालन करते करते थक जाते हैं, तो वो जाते हैं बाहर कमाने के लिए, कुछ उद्योग धंधा करने के लिए, ठीक है।
ग्यारहवां क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, जलोढ़ मिट्टी क्या है? जलोढ़ मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी उसे कहा जाता है जो बहते हुए जल के द्वारा बहा करके लाई जाती है, कहीं अन्यंत्र जमा कर दी जाती है। यानी कि मान लेते हैं नदियाँ जब बहती है अपने साथ, तो नदियाँ अपने साथ, चूँकि उनके पास बेग बहुत होता है नदियों में, तो उन्हीं बेग के साथ जो मिट्टी होती है अलग अलग स्थानों से कट करके बह करके आती है। अब हो क्या होता क्या है कि नदियाँ जब बहुत दूरी, लंबी दूरी तय कर लेती हैं तो उनकी जो एक प्रकार से जो बहाव की गति होती है या बहने की गति होती है वो धीमी पड़ जाती है। जब बहाव की गति धीमी पड़ जाती है तो उतना फोर्स नदियाँ उन मिट्टियों को नहीं लगा पाती हैं, उन उन मिट्टियों को नहीं ढकेल पाती जो उनके साथ बह रहे हैं। तो ऐसी स्थिति में क्या होता है, वो जो मृदा या फिर जो तमाम प्रकार के कंकड़ पत्थर या फिर जो भी कुछ मिट्टी या जो चीज़ें बहा करके लाती हैं, मलबा बहा करके नदियाँ, उस मलबा वो मलबा इकट्ठा रुक जाता है आगे आकर के, ठीक है। जब चूँकि बहाने की योग्य नदियाँ नहीं हैं, चूँकि नदियों का एक प्रकार से जो गतिज ऊर्जा है वो कम हो चुकी है, तो क्या होती है, नदियाँ जो होती हैं वो एक प्रकार से निक्षेपण कर देती हैं। नदियों का मलबा निक्षेपण करना ही एक प्रकार से रुक जा, तो नदियों का मलबा जब इकट्ठा हो जाएगा खूब ज़्यादा तो नदियाँ जो होंगी एक प्रकार से उनके आगे जब ढेर सारा मलबा रुक जाएगा, नदियाँ अलग अलग धाराओं में कट करके बह जाएंगी। तो जब ऐसे अलग अलग रेखाओं में नदियों बैठ कट करके बह जाएंगी तो क्या हो जाएगा, एक पूरा भूभाग निर्मित हो जाएगा बहुत बड़ा बड़ा। क्योंकि नदियाँ कोई इतनी बड़ी चीज़ नहीं होती, नदी भाई बहुत बड़ी बड़ी नदियाँ होती हैं, तो अपने साथ बहुत सारा चीज़ लेकर के आती हैं। तो नदियाँ जब एक प्रकार से उन चीज़ों को नहीं बहा पाती तो उनका निक्षेपण कर देती हैं, उनको छोड़ देती हैं। निक्षेपण करना मतलब छोड़ देना, तो उनको छोड़ देती हैं और जब छोड़ देती हैं तो वो एरिया एक प्रकार से पूरा मिट्टी बन जाता है, मतलब कि पूरा ज़मीन बन जाता है और नदियाँ पतली धाराएं बना करके अलग अलग दिशाओं में बह जाती हैं, ठीक है। तो उससे निर्मित जो पूरा एरिया होता है भूखंड का, उसको डेल्टा कहते हैं, ठीक है। पश्चिम बंगाल का डेल्टा जो सुंदरबन के डेल्टा के नाम से फेमस है, सुंदरबन का डेल्टा, पश्चिम बंगाल का डेल्टा दुनिया का सबसे बड़ा डेल्टा है। क्यों इसको सुंदरबन का डेल्टा कहते हैं? क्योंकि इसमें सुंदरी नाम के वृक्ष पाए जाते हैं और सुंदरी नाम के वृक्ष केवल पश्चिम बंगाल में ही पाए जाते हैं। पश्चिम बंगाल और बांग्लादेश में गंगा, सतलज और यमुना के एक प्रकार से दुआब के क्षेत्र से बना हुआ है ये ये डेल्टा। तो ये एक प्रकार से यहाँ पर जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है, क्योंकि नदियों के द्वारा यानी जल लोढ़ यानी जल के साथ बहा करके लाई गई मिट्टी के द्वारा जब एक प्रकार से एक मिट्टी बनती है या पूरी ज़मीन बनती है तो उसी को बोलते हैं जलोढ़ मिट्टी, ठीक है। या मुरमुरी अथवा ढीली मृदा मृदा होती है, अथवा मतलब अर्थात इसके कड़ों कण आपस में सख्ती से बंद करके कोई ठोस सेल नहीं होते हैं, ये भुरभुरी होती हैं। आप इनको हाथ से ही, जैसे जैसे उत्तर प्रदेश की मिट्टी जो हम लोगों की है जलोढ़ मिट्टी ही है, ठीक है, यहाँ हम लोग रहते हैं। जलोढ़ मिट्टी प्रायः विभिन्न प्रकार के पदार्थों से मिलकर के बनी होती है, जिसमें गाद तथा मृत्तिका के महीन कण होते हैं। बालू और बजरी की अपेक्षा बड़े कण एक प्रकार से इसमें कभी-कभी बड़े कण भी होते हैं, छोटे-छोटे महीन महीन कण भी इसमें शामिल होते हैं। बारह नंबर क्वेश्चन आ चुका, खनिज संसाधनों का वर्गीकरण कीजिए। खनिज संसाधनों के बारे में बताएं भाई, खनिज संसाधन क्या होते हैं?
देखिए, खनिज संसाधनों की अगर बात की जाए तो सामान्यतया भूतल के समस्त खनिज संसाधनों के चार वर्गों में उनको बांटा गया है खनिज संसाधनों को। पहला है धात्विक खनिज, ठीक है, जिसमें यानी जिसमें धातु आते हैं, खास करके लोहा, आयरन, सीसा, जस्ता, टिन, एल्यूमिनियम, मैग्नीशियम, सोना, चांदी, यूरेनियम, मैग्नीज, निकल, कोबाल्ट, ये सब धात्विक खनिज हैं, यानी कि धातु होते हैं ये, ठीक है। कुछ होते हैं दूसरे आधात्विक खनिज। आधात्मिक मतलब ऐसे खनिज जो कि धातु नहीं है। इन खनिजों में खास करके धातु अंश नहीं होता, जैसे कि सल्फर हो गया, फायराइट हो गया, फास्फेट हो गया, पोटास है, एस्बेस्टस है, बहुमूल्य पत्थर हो गए जैसे उसमें हीरा वगैरह हो गए, ये सब एक प्रकार से आधात्मिक खनिज हैं। तीसरा जो खनिज का प्रकार है वो होता है ईंधन खनिज। ईंधन खनिज जो होते हैं ये भी आधातु खनिज ही होते हैं, यानी आधातुओं में ही शामिल है। इसमें इससे ऊर्जा उत्पन्न होती है, जैसे कि आपका कोयला हो गया, कोयला ऊर्जा देता है, पेट्रोलियम हो गए, प्राकृतिक गैस हो गई, पेट्रोलियम में आपका डीजल, ये सब पेट्रोल सब आ जाते हैं, ठीक है। तो और बाकी प्राकृतिक गैस जैसे कि जो प्राकृतिक गैस में सीएनजी से लेकर के तमाम प्रकार की गैसें जो घर में प्रयोग की जाती हैं वो सारी गैसें सब आ जाती हैं। तो ये एक प्रकार से तीन प्रकार की खनिज संसाधन है जो कि आप बांट सकते हैं इस तरीके से, ठीक है। धात्विक, आधात्विक और ईंधन खनिज। ये प्रश्न परीक्षा में पूछा गया है, आपकी बार भी आ सकता है, क्योंकि इससे पहले ba के सेकेंड ईयर में आपको पढ़ना पड़ता था इंडियन Geography, तो उसमें ये प्रश्न लगातार पूछा जाता रहा है। तो अब की बार आपको बता दूं, जब 6th semester में आप इसको पढ़ रहे हैं तो इसमें ज़रूर प्रश्न आएगा, ये बात ध्यान रखेंगे। और कई विश्वविद्यालय में ये प्रश्न पूछा गया आपकी बार 2024 की परीक्षा में। 25 के लिए बहुत महत्वपूर्ण ये लेक्चर है, 26 के लिए भी है। अगला क्वेश्चन 13 नंबर, भारत को वानस्पतिक पेटियों में बांटिए। प्राकृतिक वनस्पति से अभिप्राय, प्राकृतिक वनस्पति से अभिप्राय उस पौधे से या उस पौधा समुदाय से होता है जो लंबे समय तक बिना किसी बाहरी हस्तक्षेप के उगता है और इसकी विभिन्न प्रजातियां वहीं पाई जाने वाली मिट्टी और जलवायु परिस्थितियों में यथासंभव स्वयं को ढाल लेती हैं और उसी अकॉर्डिंग होती हैं। तो भारत की वानस्पतिक पेटियों की अगर बात की जाए तो भारत में विभिन्न प्रकार की प्राकृतिक वनस्पतिक पेटियाँ पाई जाती हैं। जैसे पहले कुछ हिमालय पर्वतों पर जो पाई जाती हैं शीतोष्ण कटिबंधीय वनस्पतियाँ उगती वहाँ पर। पश्चिमी घाट और अंडमान निकोबार द्वीप समूह में उष्णकटिबंधीय वर्षा वन पाए जाते हैं। डेल्टा क्षेत्रों में उष्णकटिबंधीय वन व मैंग्रोव पाए जाते हैं। राजस्थान के मरुस्थलीय और अर्ध मरुस्थलीय क्षेत्रों में विभिन्न प्रकार की झाड़ियाँ, कैक्टस, कांटेदार वनस्पतियाँ ये सब पाई जाती हैं। मिट्टी और जलवायु में विभिन्नता के कारण से भारत की वनस्पति में क्षेत्रीय विभिन्नता पाई जाती है, ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। तो इस तरीके से अलग-अलग क्षेत्रों में पश्चिमी घाट क्या है, पूर्वी घाट क्या है, एक मिनट में मैं आपको अगर समझाऊं तो ये देखेंगे, ये आपका होता है भैया, ये आपका है एरिया पूर्वी घाट, ठीक है, और ये आपका है पश्चिमी घाट, ठीक है, ये आपका पश्चिमी घाट है, ठीक है, पश्चिमी घाट है ये, और इंडियन नक्शा है ये, ये आपका पूर्वी घाट है, ये दक्षिण भारत है, ठीक है, पूर्वी घाट है। तो यहाँ पर पश्चिमी घाट की अगर बात की तो ये वाला एरिया पश्चिमी घाट और अंडमान निकोबार द्वीप समूह, अंडमान निकोबार द्वीप समूह आपका यहाँ पड़ता है। तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह ये सब उष्णकटिबंधीय वर्षा वन पाए जाते हैं। उष्णकटिबंध मतलब कि गर्मी एरिया होता है यहाँ पर, चूँकि यहाँ पर गर्मी होती है और यहाँ पर एक प्रकार से बारिश भी खूब दबा के होती है। चूँकि क्या होता है, जहाँ पर गर्मी होती है वहाँ पर बारिश भी खूब दबा के होती है, ठीक है। यहाँ पर चूँकि सूर्य हमेशा लंबवत रहते हैं, इस कारण से चीज़ें होती हैं। क्लियर। हिमालय के पर्वतीय भागों में अगर बात करें तो हिमालय के पर्वतीय भाग का मतलब क्या होता है, देखिए हिमालय के पर्वतीय भाग जैसे कि आपका इंडियन मैप है, ठीक है, ये ये इंडियन मैप आपका होगा, ठीक है। अब इसकी बात करें तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये एक प्रकार से हिमालय पर्वत की स्थिति आप देखें, हिमालय पर्वत कैसे है, ये ये पूरा हिमालय पर्वत का एरिया है, ये ये पूरा हिमालय पर्वत का एरिया है, ठीक है। हालांकि यहाँ तक पर्वत हिमालय आता है और कुछ विद्वानों ने तो हिमालय पर्वत यहाँ तक बताया, चूँकि ये जो अंडमान निकोबार द्वीप समूह है ये एक प्रकार से इसी हिमालय पर्वत के ही अंदर से जुड़े हुए हैं। चूँकि पार्थिवता का सिद्धांत जो होता है उसके द्वारा अगर देखें तो हर एक अंदरूनी जो हिस्सा है पृथ्वी का वो सब जुड़ा हुआ है। ऐसे ही अंडमान निकोबार द्वीप समूह भी जुड़ा हुआ है। तो ये पर्वतीय इलाका जो है ये इस यहाँ पर शीतोष्ण कटिबंधीय वनस्पतियाँ पाई जाती हैं। शीतोष्ण कटिबंधीय वनस्पतियाँ मतलब कि यहाँ पर पेड़ पौधे पाए जाते हैं। एक मिनट में अगर थोड़ा सा वनस्पतियों के बारे में बताऊँ मैं तो थोड़ा सा मैं अगर गूगल पे आपको दिखाने का प्रयास करूँ, अभी मैं दिखा रहा हूँ एक मिनट में, ठीक है। जैसे यहाँ पर अब आप देखें, थोड़ा सा मैं आपको दिखाने का प्रयास करता हूँ, ठीक है। चले, जैसे यहाँ पर आप देख रहे हैं भारत का नक्शा है। अब ये भारत का नक्शा हम लोगों ने देखा कि ये भारत का नक्शा है। यहाँ पर विभिन्न कलर से सारी चीज़ें जो है आपको दर्शाई गई हैं। अगर आपको समझ में आए तो आप देखें थोड़ा सा, ठीक है। ये भारत का पूरा मतलब कि ये तो नेपाल भी मैंने लिया, ये भारत का नक्शा, ठीक है। ये अब ये भारत का नक्शा है, ये नेपाल है। अब यहाँ पर देखें सदाबहार वनस्पतियाँ जो पाई जाएगी, सदाबहार मतलब कि हमेशा जो हरी भरी वनस्पतियाँ हैं, बेसिकली हरी भरी वनस्पतियाँ जो सदाबहार हैं वो आपकी पश्चिम मतलब कि पूर्वी घाट पर यहाँ पर जो उष्णकटिबंधीय वनस्पतियाँ होती हैं वो यहाँ पर पाई जाएंगी। कुछ यहाँ पर आपको मिलेंगी, कुछ यहाँ पर मिलेंगी, यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ सब पर्वत पहाड़ जो है ज़्यादा है इस एरिया में, ठीक है। तो यहाँ पर उष्णकटिबंधीय यानी सदाबहार वन पाए जाएंगे। पर्णपाती वन आपके इधर ये जो इलाका यहाँ पर इलाका है, ये इलाका यहाँ पर आपको मिलेंगे, ठीक है। इसके अलावा पर्वतीय वन जो आपको मिलेंगे वो ये पर्वतीय वन यहाँ पर मतलब कि यहाँ पर पूरा ये एरिया पर्वतीय वन का है, ये पूरा एरिया, ठीक है। यहाँ पर भी कुछ एरिया मिलेगा, ठीक है। ऐसे ही मैंग्रोव वनस्पतियों में भी आपको देखेगा चीज़ें, तो ऐसे कटीले वन, तो ये सब चीज़ें थोड़ा बहुत अगर आपको ध्यान में रखना है तो इसको ध्यान रखेंगे, क्योंकि मैप के हिसाब से अगर देखें तो ये सारी चीज़ें आपको दिखाई पड़ेंगी, ठीक है। चलिए थोड़ा सा और जानने का प्रयास करते हैं इसके बारे में, क्लियर। चले, तो वनस्पतियाँ कुछ इस तरीके से भारत में आपको दिखाई पड़ती हैं। अब यहाँ पर थोड़ा सा मैं अगर और मैप के माध्यम से दिखाने का प्रयास करूँ तो यहाँ पर आप देखेंगे, ठीक है, ये कुछ वनस्पतियों का एरिया होता है। जैसे यहाँ पर आप देखें, ये जो आपको इधर एकदम से हरी हरी वनस्पतियाँ दिख रही हैं, ये एक प्रकार से ये यहाँ पर देखेंगे, ये वाली, ये आपकी कैसी हैं, ये एक प्रकार से यहाँ पर मैंग्रोव फॉरेस्ट पाए जाते हैं ये और ये एरिया, ठीक है। ऐसे एकदम से जो हरा है ये आपकी ट्रॉपिकल, यानी कि जिसको आप क्या बोलते हैं, जिसको आप बोलते हैं उष्णकटिबंधीय या सदाबहार वन यहाँ पर आपको मिलेंगे इस एरिया में, इस एरिया में, ठीक है। ये एरिया, ये पूर्वी घाट, ये आपका ये पश्चिमी घाट है ये वाला, ठीक है, ये आपका पूर्वी घाट पड़ेगा, ठीक है, ये आपका पूर्वी घाट के अंतर्गत ही आता है, क्लियर। ये आपका पूर्वोत्तर भारत है, ठीक है, ये पूर्वोत्तर भारत है। ये अरुणाचल प्रदेश का एरिया ऊपर आप देखते रहे होंगे। बाकी जो आपका ये जो है ट्रॉपिकल एक प्रकार से एरिया ये, तो इस तरीके से आप ये वनस्पतियों को थोड़ा सा देखें, ठीक है। मैंग्रोव वनस्पतियाँ नीचे हैं, तो इन मैंने शुरुआत में सारी चीज़ें आपको दिखाई, तो ये मैप के माध्यम से थोड़ी चीज़ें आपने देखी। बाकी थोड़ा सा और हम आगे बढ़ते और भी चीज़ों को जानने का प्रयास करते हैं, क्लियर। वनस्पतियों को लेकर के हालांकि मैप वगैरह से आपसे अगर पूछेगा दीर्घ उत्तरीय में तो आपको ऐसे बता करके लिख देना है, अगर बाकी नहीं पूछ रहा तो कोई दिक्कत की बात नहीं, आप आसानी से ऐसे ही समझा सकते हैं। तो भारत को वनस्पतिक पेटियों में इस तरीके से आप बांट सकते हैं। चौदह नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, चौदह नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका, फटाफट से आप देखने का प्रयास करेंगे। चौदह नंबर क्वेश्चन से जनसंख्या वृद्धि को रोकने के कोई चार जो है पांच उपाय बताएं, बताएं। जनसंख्या वृद्धि को रोकने के कोई पांच उपाय बताइए। जनसंख्या वृद्धि को रोकने के कई उपाय हैं, जिनमें से पांच निम्न है। पहली बात तो विवाह की आयु में वृद्धि कर दी जाए तो एक जनसंख्या वृद्धि रुकेगी, क्योंकि जल्दी विवाह हो जाता है तो ज़्यादा बच्चे होते हैं और बाद में विवाह होगा तो एक प्रकार से उतने ही कम बच्चे होंगे। दूसरी बात, संतति सुधार शास्त्र और परिवार कल्याण की बात करी जाए। इसके अलावा उत्पादन में वृद्धि और रहन सहन का स्तर ऊंचा रखा जाए, शिक्षा का प्रसार किया जाए, शिक्षा को बढ़ाया जाए सभी जगहों पर, सामाजिक सुरक्षा का विकास किया जाए। तो ये तमाम प्रकार के काम करके हम जनसंख्या वृद्धि को रोक पाएंगे। अगला क्वेश्चन से पंद्रह नंबर प्रश्न है, वृत्ताकार प्रतिरूप व त्रिभुजाकार प्रतिरूप पर टिप्पणी कीजिए। तो पहला है वृत्ताकार प्रतिरूप, यानी किसी झील या तालाब के किनारे चारों ओर बने मकानों से निर्मित अधिवास को वृत्ताकार प्रतिरूप कहते हैं। नैनीताल जिले में इस तरह इस तरह के प्रतिरूप आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिलते हैं। तो देखिए वृत्ताकार प्रतिरूप जो है वो कुछ इस तरीके का होता है। देखिए वृत्ताकार मतलब कि जैसे एक कोई झील है, ये झील है पूरी की पूरी ये झील है, ठीक है। अभी झील के किनारे किनारे जो ये तमाम प्रकार के ये घर, ये घर, ये ये ये, तो ये सब घर जो वृत्त पूरे झील के किनारे बसे हुए रहते हैं, तो ये वृत्ताकार पथ पर इस तरीके से पूरा बसे रहते हैं, तो ये वृत्ताकार प्रतिरूप होता है, ठीक है।
ऐसे ही यल और टी नुमा प्रतिरूप जो होते हैं बेसिकली जब कोई सड़क जा रही होती है इस तरीके से सड़क के किनारे, ठीक है, तो इस तरीके से आप देखेंगे उल्टा यल, ठीक है, या यल टाइप की जो वनस्पतियाँ मतलब कि घर बनते हैं वो सड़क के किनारे बनते हैं या नदी या नहर के किनारे बनते हैं। ऐसे सड़क के किनारे आप देखते हैं टी नुमा प्रतिरूप, ये सड़क जा रही है, ये सड़क जा रही है और बीच से छोटी सड़क उससे मिलेगी, इसके किनारे किनारे लोग बसेंगे, इसके किनारे किनारे लोग बसेंगे, तो इस तरीके से टी प्रतिरूप की आकृति भी बनती है। तो कुल मिलाकर के ये बसाव का तरीका या प्रवास में आप देखते हैं इस तरीके से लोग बसते हैं। त्रिभुजाकार प्रतिरूप दूसरा होता है। त्रिभुजाकार प्रतिरूप की अगर बात करें तो जब कोई सड़क या नहर दूसरी सड़क या नहर से मिलती है परंतु उसको पार नहीं करती है तो ऐसे स्थान पर त्रिभुजाकार प्रतिरूप का विकास होता है। जब कोई सड़क किसी नदी या नदी तक जा कर के समाप्त हो जाती है तो वहाँ मकान नदी के समानांतर और सड़क के किनारे पर बनते जाते हैं। कुछ समय के बाद में सड़क के दोनों ओर तथा नदी के बीच के भाग पर भी बसाव हो जाता है और गांव की आकृति त्रिभुजाकार हो जाती है, एक त्रिभुज की भांति, ठीक है। इस तरीके से माना नदी जा रही है, मतलब कि इस तरीके से नदी जा रही है ये, ठीक है, यहाँ पर आकर के ये ये एक प्रकार से रोड जा रही है, रोड आकर के यहीं पर ख़त्म हो जा रही है। फिर कहीं ना कहीं पे यहाँ पर से जा आकर के भी कहीं ना कहीं पे कुछ चीज़ें होंगी, ठीक है, यहाँ पर भी एक रोड जा रही मान लेते तो इससे आकर के एक त्रिभुजाकार यहाँ पर भी कुछ लोग बस रहे, बस जाएंगे इस तरीके से किनारे किनारे, तो त्रिभुज का पूरी बस्तियाँ बन जाएंगी। तो त्रिभुजाकार बस्ती ये होती है। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन सोलह नंबर प्रश्न है, भारत में जनसंख्या वितरण का प्रारूप जो है मतलब प्रतिरूप जो है उसको संक्षेप में बताएं। तो भारत में विश्व की जनसंख्या लगभग, विश्व की जनसंख्या का लगभग साढ़े सत्रह लोग जो हैं दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार, मतलब विश्व के जनसंख्या में से अगर पूरे के पूरे संसार में सौ लोग हैं तो उनमें से सत्रह लोग भारत के ही हैं, ठीक है, साढ़े सत्रह लोग ऐसा माने जनसंख्या निवास करती है। और जबकि इसका क्षेत्रफल जो है विश्व के क्षेत्रफल का केवल टू पॉइंट फोर परसेंट ही है। जनसंख्या की दृष्टि से भारत अब विश्व का पहला बड़ा देश बन गया है, किंतु भारत की दो तिहाई जनसंख्या उसके एक तिहाई भाग मुख्यतः उत्तरी मैदान और तटीय भागों में ही निवास करती है। यानी मिट्टी, जल, समतल भूमि और आवागमन की सुगमता आपको उत्तर भारत में मिलेगी और खास करके जो उत्तरी भारत है मुख्य रूप से, ठीक है, वहीं पर आपको पूरी की पूरी भारत की जनसंख्या जो है समेटी हुई दिखाई पड़ती है। और उत्तरी मैदान का क्षेत्रफल समूचे भारत का लगभग सत्रह दशमलव तीन परसेंट है, जनसंख्या लगभग पैंतालीस परसेंट जो है यहीं पर रहती, साढ़े पैंतालीस परसेंट। इसी प्रकार तटीय मैदानों का क्षेत्रफल चौदह परसेंट है और जनसंख्या लगभग चौबीस परसेंट यहाँ पर रहती है। दक्षिण भारत के पठारी भाग पर तटीय प्रदेशों की अपेक्षा जनसंख्या अधिक है, किंतु यहाँ का जनघनत्व तटीय भागों की तुलना में लगभग दो बटे पाँच ही है, ठीक है। पठारी भाग की बात की तो पठारी भागों पर, पर्वतीय भागों पर जनसंख्या कम है, मरुस्थलीय एरिया में जनसंख्या कम पाई जाती है और मैदानी भागों में ज़्यादा पाई जाती है। और मैदान बेसिकली भारत में या तो तटी, तट पर है, तट के किनारे वाले एरिया में लोग ज़्यादा रहते हैं या फिर एक प्रकार से उत्तर भारत के मैदानी इलाकों में, ठीक है। तो कछारी घाटियों और मैदानों में जनसंख्या का घनत्व मैदानी भागों के समान ही मिलता है। पठारी प्रदेश की जो एक प्रकार से उच्च भूमियाँ हैं, उन उच्च भूमियों कुल जनसंख्या का पाँच परसेंट भाग रहता है या भी कुछ घाटियों में ही केंद्रित हैं। सन दो हज़ार तीन ईस्वी में यहाँ की अनुमानित जनसंख्या लगभग एक हज़ार उनचास दशमलव सेवन मिलियन के आसपास थी, ठीक है।
यानी जनसंख्या को मिलाकर के वो बेसिकली मैदानों में ज़्यादा होती हैं, फिर नदियों के किनारे ज़्यादा होती हैं, समुद्र तट के किनारे होती हैं, ठीक है। पठारों पर उससे थोड़ा सा कम होती हैं और पर्वतीय इलाकों में और कम जनसंख्या पाई जाती है, ठीक है। ये बात आप ध्यान रखेंगे। भारत में औद्योगिक की बात की जाए तो भारत में औद्योगिक नगरों में, बंदरगाहों के आसपास, नदियों की घाटियों में, ठीक है, समतल मैदानों में और खनिज पदार्थों के पाए जाने वाले स्थानों में जहाँ जीवन यापन और आवागमन की मार्गों की सुविधा अच्छी खासी है, वहाँ पर जनसंख्या घनत्व बहुत ज़्यादा है, अधिक है। और इसके विपरीत जैसे पहाड़ी भागों में, पठारी इलाकों में, मरुस्थलीय क्षेत्रों में जहाँ जलवायु प्रतिकूल है, जल का अभाव है, जल की कमी है, वहाँ पर जनसंख्या घनत्व बहुत कम है। राजस्थान में आप देखते हैं जनसंख्या बहुत कम रहती है, क्यों? क्योंकि वहाँ पर उचित मात्रा में प्रकृति सही तरीके से नहीं है। इसके अतिरिक्त भारत की कृषि पट्टी में जनसंख्या का घनत्व बहुत ही अधिक होता है। यह कृषि पट्टी पंजाब के सिंचाई वाले क्षेत्र से आरंभ होकर के उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, बंगाल होती हुई पूर्वी घाटी के तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक और केरल होती हुई पश्चिमी घाट के महाराष्ट्र तक जाती है। तो ऐसे एरिया जहाँ पर कृषि वगैरह होती है वहाँ पर भी एक प्रकार से जनसंख्या रहती है। क्लियर। और कृषि वहीं पर होगी जहाँ नदी वगैरह होंगी, जहाँ पर जल की सुविधा होगी। सत्रह नंबर क्वेश्चन से समुद्र तटीय मैदान पर टिप्पणी लिखिए। देखिए समुद्र तटीय मैदान यानी कोस्टल प्लेन्स, तो प्रायद्वीपीय पठारी प्रदेश के पूरब और पश्चिम की ओर दो सक्रिय तटीय मैदानी प्रदेश हैं, जिन्हें क्रमशः पूर्वी तटीय मैदान और पश्चिमी तटीय मैदान के नाम से जानते हैं। पूर्वी घाट या पश्चिमी घाट कहते हैं। पूर्वी तटीय मैदान यह उत्तर में महानदी से दक्षिण की कन्याकुमारी तक फैला हुआ है। यह पश्चिमी तटीय मैदान की तुलना में अधिक चौड़ा और शुष्क है। इसमें महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी नदियों से ने उपजाऊ डेल्टाओं का निर्माण किया। डेल्टा चूँकि उपजाऊ ही होती है, चूँकि नदियाँ अपने साथ तमाम प्रकार की उर्वरता को बहा करके लाती हैं और डेल्टा का निर्माण करती हैं। तो डेल्टा एक प्रकार से नदियों का जो मुहाना होता है वही के आसपास होती हैं, ठीक है। नदियाँ जब एक प्रकार से अपनी गतिज ऊर्जा उनकी कम हो जाती है तो वहीं पर अपना निक्षेपण कर देती हैं और उसके कारण से डेल्टा बन जाता है। इसके उत्तरी भाग को उत्तरी सरकार तथा को जो है कोकनंद तट और मतलब कि कोंकण तट, कोंकण तट, ठीक है, कोंकण तट और दक्षिणी भाग को कोरोमंडल तट या कर्नाटक तट के नाम से भी जानते हैं। यानी कि ये जो एरिया पश्चिमी घाट का एरिया, ये एरिया जो होता है इसका ये पूरा एरिया, ठीक है। अब इसका जो उत्तरी एरिया होता है बेसिकली उत्तरी सरकार उसको कहते हैं, यानी कि उत्तरी सरकार ये वाला एरिया, ठीक है, इतना एरिया दक्षिण भारत का जो एक प्रकार से ये एरिया है, ये आपका उत्तरी सरकार के नाम से कहते हैं। इसी को कोंकण तट कहा जाता है, ठीक है, कोंकण तट कहते हैं इसको। और ये आपका होता है कौन सा, ये होता है आपका दक्षिणी भाग, दक्षिणी भाग को कोरोमंडल तट और कोरोमंडल तट कहते हैं, चूँकि कर्नाटक यहीं पर आपका पड़ता है, कर्नाटक यहाँ पर गोवा, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पर जो इसको कोरोमंडल तट या इसको चूँकि कर्नाटक में ज़्यादा है इसलिए इसको कर्नाटक तट भी कहा जाता है, ठीक है। ये हो गया आपका। इस तट पर कहीं कहीं पर बालू के टीले पाए जाते हैं, जिनके कारण से यहाँ चिल्का तथा पुलिकट जैसी झीलों का निर्माण हुआ। तो चिल्का झील और पुलिकट झील यही एरिया में आपको मिलेंगी, ठीक है। तो ये हो गया आपका जो है पूरी मतलब कि जो है पूर्वी तटीय मैदान, ठीक है। ये क्या हो गया आपके, ये पूर्वी तटीय मैदान हो गया, तो ये पूर्वी तटीय मैदान हो रहा था ना। देखिए पूर्वी तटीय मैदान जो आपका होगा, एक मिनट, पूर्वी तटीय मैदान इधर होगा ये वाला, और पश्चिमी तटीय मैदान ये होगा, ठीक है, दोनों में ध्यान रखेंगे। क्योंकि आप देखते हैं ये ये पूरा मैप देखिए, ये उत्तर होता है मैप में, ये नीचे दक्षिण होता है, ये इधर पूरब होता है दाहिने हाथ पर, और ये पश्चिम होता है, ठीक है, ये बात आप ध्यान रखें, पश्चिम इधर होता है, तो पश्चिम आपका बाएं हाथ पर, तो पूरब ये, यानी कि पूर्वी घाट ये होगा और पश्चिमी घाट ये होगा। क्लियर। आगे देखते हैं पश्चिमी तटीय मैदान की अगर बात करें तो पश्चिमी तटीय मैदान उत्तर में गुजरात राज्य से लेकर के और दक्षिण राज्य में केरल तक अरब सागर के साथ साथ फैला हुआ है, जिसमें उत्तर में कोंकण तथा दक्षिण में मालाबार तट कहते हैं। यह अपेक्षाकृत मतलब कि सकरा है, जिसकी मध्य मान चौड़ाई लगभग आपकी देखते हैं औसत चौड़ाई जिसको बोलते हैं चौंसठ किलोमीटर है। उत्तरी भाग चौड़ा तथा दक्षिणी भाग इसका बहुत ही संकीर्ण है, पतला है पश्चिमी घाट का, ठीक है। और इसकी चौड़ाई कई स्थानों पर 50 किलोमीटर से भी कम है। तीव्र ढाल के कारण से इस तट पर नदियों डेल्टा नहीं बनाती हैं। यहाँ जो है, जो यानी जो अरब सागर में नदियाँ गिरती, बंगाल की खाड़ी में जो नदियाँ गिरती हैं, चूँकि आप देखेंगे ये प्रकार से देखिए, ये बंगाल की खाड़ी इधर पड़ती है, ठीक है, बंगाल की खाड़ी, ये बंगाल की खाड़ी इधर पड़ती है और अरब सागर इधर पड़ता है। तो बेसिकली ये अरब सागर में जो नदियाँ गिरती हैं, नदियाँ मान लेते इधर से आती बहती है, तो नदियाँ इधर जो गिरती हैं वो एस्चुरी का निर्माण करती है, मतलब कि डायरेक्ट गिर जाती हैं तो गड्ढा बन जाता है समुद्र में। तो ये एक प्रकार से डेल्टा नहीं बनाती, इस कारण से यहाँ का जो एक प्रकार से जो घाट है ये वाला, ये बहुत ही पतला है, बहुत ही सकरा है, जबकि ये घाट जो होता है चौड़ा है इसकी अपेक्षा, ठीक है। चूँकि यहाँ की नदियाँ डेल्टा का निर्माण करती हैं, उत्तर से लेकर के पश्चिम बंगाल से शुरू होता है और नीचे एक प्रकार नदियाँ ऐसे बहते जो आती हैं इधर से जाकर के जो बंगाल की खाड़ी में नदियाँ गिरती हैं वो एक प्रकार से क्या बनाती है, डेल्टा बनाती हैं, और इस कारण से इधर का मैदान चौड़ा है ये वाला और इधर का मैदान नहीं चौड़ा है, ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। तो ये कम है। तीव्र ढाल के कारण से इस तट पर नदियाँ डेल्टा नहीं बनाती हैं। यहाँ का तट अधिक कटा फटा होने के कारण से यहाँ मुंबई, मंगलौर, कालीकट तथा जो है मारमा गोवा जैसी प्राकृतिक बंदरगाह मिलती हैं। चूँकि यहाँ का तट ऑटोमेटिक कटा फटा, तो इसलिए मारमा गोवा, गोवा, मुंबई, ये सब एक प्रकार से तट आपको मिलेंगे, मतलब कि बंदरगाह मिलेंगे, पत्तन मिलेंगे, जहाँ से विदेशी व्यापार होते हैं और जो जहाज़ होती पानी की वो आकर के यहीं पर रुकती हैं, ठीक है। दक्षिण में तट के साथ साथ अनेक लैंगून झीलें पाई जाती हैं, ठीक है। तो इस तरीके से ये दो तट हैं या दो मैदान हैं जो कि एक प्रकार से दक्षिण भारत में पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट के नाम से जाने जाते हैं, ठीक है। अट्ठारह नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप देखेंगे। अट्ठारह नंबर क्वेश्चन से भैया, अट्ठारह नंबर प्रश्न है, वर्षा से क्या आशय है? तो हवा में थोड़ी बहुत वाष्प हमेशा मिली रहती है। हवा में निहित वाष्प द्रवीभूत होने पर अब जब बूंदों के रूप में धरातल पर गिरने लगती हैं तो उसे वर्षा कहते हैं। वर्षा बेसिकली जानते कैसे होती है? जैसे वर्षा क्या होती है, मान लेते हैं कि बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ी, अब गर्मी पड़ने से क्या होता है, जो समुद्र का जल होता है वो एक प्रकार से भाप बन के ऊपर उठता है। अब चूँकि गर्म हवाएं, चूँकि गर्म हो जाता है, गर्म गर्म होने पर हवाएं ऊपर उठती हैं। क्यों? क्योंकि कभी आप लोगों ने ठंडी में जब अलाव सेका होगा तो अलाव में जो धुआं निकलता है वो गर्म होता है और गर्म होता है इसीलिए ऊपर उठता है। शादी ब्याह में आप देखे हुए कि एक जो है धुआं निकलता है कभी कभी जयमाल के समय पे, तो धुआं नीचे नीचे ही फैला रहता है, लोग निकालते नहीं, मटके से धुआं निकलता है बड़ी बड़ी शादियों में, जो धनी लोग होते हैं जब वो करते हैं तो वो धुआं नीचे नीचे क्यों फैलता है? क्योंकि वो धुआं जो होता है वायु से हल्का होता है। तो जब भी धुआं जो है या कोई भी ऐसी चीज़ जो वायु से हल्की होगी तो वो ऊपर भागेगी और जो वायु से वज़न होगी वो नीचे भागेगी। अगर मनुष्य का वजन वायु से हल्का हो जाएगा तो वो ऊपर उठेगा, ठीक है। लेकिन मनुष्य का वजन चूंकि वायु से बहुत ज़्यादा है इसीलिए वो नीचे रहता है। ऐसे कोई वस्तु जो वायु से हल्की होगी ऊपर जाएगी और जो वायु से हल्की नहीं होगी, ठीक है, वजन होगा तो नीचे रहेगी। ऐसे ही जो एक प्रकार से हवाएं जब बहुत ज़्यादा गर्म हो जाती हैं तो उनकी आर्द्रता या नमी जो होती ख़त्म हो जाती है, तो ऊपर भागती हैं वो। तो जैसे वाष्प जो होता है गर्म होता है, वायु से हल्का होता है तो ऊपर भागता है, क्योंकि ऊपर ठंडी एरिया है, ऊपर जब एक प्रकार से ठंडी हवाएं हैं, आर्द्र हवाएं हैं, तो वहाँ पर जब ये गर्म हवाएं जा कर के टकराती हैं, मिलती हैं उनसे, तो क्या होता है, संघनन होता है। कभी आपने देखा, जैसे मान लेते हैं ये ठंडा आपने पिया होगा, अब मैं कंपनी नहीं बताऊँगा कौन सी है, नहीं आप कहेंगे प्रचार कर रहे हैं। ठंडा आप पीते हैं तो ठंडे में एक प्रकार से जब ठंडा भरा होता है, ठंड ठंड एकदम से फ्रिज से निकालो ठंडा और बाहर रख दो, दस मिनट के बाद में आप देखोगे कि उस ठंडे, दस मिनट के पाँच मिनट, पाँच मिनट के बाद में, पाँच मिनट के बाद आप देखोगे कि उस पर पानी की बूंदें ऊपर ही निकल आती हैं, ठंडे के बाहर से पानी की बूंदें, क्योंकि वो ठंडा नहीं निकलता है। पानी की बूंदें क्यों? चूँकि वाष्पीकरण हुआ है, उसका संघनन हुआ है। कैसे हुआ है? क्योंकि जब बाहर की जो गर्म हवाएं होती हैं वो आकर के इस डब्बा पे टकराती हैं, इस डब्बे पे बार बार गर्म हवाएं आकर के टकराएंगी, ठीक है, बार बार टकराएंगी, तो इससे क्या होगा? इससे इससे ये होगा भैया कि गर्म हवाएं टकराएंगी और चूंकि बोतल ऑलरेडी ठंडा है अंदर से, तो ठंड और गर्म जब मिक्स होगा तो बूंदें बन जाएंगी। तो ऐसे ही वायु भी बनती है। तो यहाँ से गर्म हवा ऊपर उठती है और वहाँ पर मिली तो संघनन हुआ और बूंदें बन जाती है और बूंदें बन करके टपाटप बारिश होने लगती है, ठीक है। ये बात आप ध्यान रखेंगे। तो यही होता है वर्षा। जब वायुमंडल में उपस्थित जल भारी हवाएं ऊपर उठने पर ठंडी होने लगती हैं तो संघनन की क्रिया से मेघों का निर्माण होता है। मेघ मतलब बादल बनते हैं और संघनन से बूंदें बनती हैं जल की, एवं वाष्प कण जल कण की बूंदों में बदल करके भूमि पर गिरने लगते हैं और इसी को वर्षा कहते हैं। मैंने पूरी प्रक्रिया आपको समझाई कैसे वर्षा होती है। वर्षा के लिए निम्न अनुकूल दशाओं का होना बहुत ज़रूरी होता है। जैसे पहली बात, उष्ण आर्द्र, मतलब उष्ण आर्द्र, उष्ण माने गर्म, आर्द्र माने जो है जिसमें नमी हो, ऐसी आयु जब ऊपर उठती है तो ठंडी होकर के ओसांक प्राप्त करना पहली बात। दूसरी बात, जल कणों के रूप में मेघों का बनना, ठीक है, जब जल कण के रूप में बादल का निर्माण होता है और वायुमंडल के प्रति घन सेंटीमीटर वायु में 40 से 50 हज़ार कण होते हैं। इन जल बिंदुओं का संगठन होता है, तब एक बूंद बनती है और आकर के पानी बरसता है। इसके अलावा जब कण बड़े हो जाते हैं तो वायु उन्हें रोक नहीं पाती है, क्योंकि वे वायु से भारी हो जाते हैं, और जब वायु से भारी हो जाते हैं वे कण तो नीचे गिर जाते हैं। और जो एक प्रकार से पृथ्वी की गुरुत्वाकर्षण शक्ति है 9.8 या कुछ मीटर पर सेकंड स्क्वायर की वेग से पृथ्वी हर एक वस्तु को अपनी तरफ खींचती है। तो जब एक प्रकार से बादल में वजन ज़्यादा हो जाता है, पानी ज़्यादा हो जाता है, क्योंकि बादल उड़ते रहते हैं, हवा उसको ऐसे बहा करके ले जाती है, हमेशा ऐसे उड़ते रहते हैं बादल। तो जब बादल उड़ रहा है, अब पृथ्वी की एक प्रकार से जो केंद्र की शक्ति खींचने वाली, अगर उसके रडार में बादल आ गया तो बादल को खींचा, बादल वहीं रुक गए, कहाँ जात हो, रुको, तुरंत बादल रुका, तुरंत पर, पर झरझराहट बारिश शुरू हो गई। चूँकि उसमें पानी ऑलरेडी है, वो गिरने का प्रयास कर रहा है, बस उसको कोई खींचने वाला चाहिए, ठीक है। तो इस तरीके से बारिश होती है। तो अगला, ये पर्याप्त बड़े पानी के बिंदु जब पृथ्वी तल पर पहुंचते हैं तो वर्षा होने लगती है। इसके अलावा जब तापमान अधिक गिर जाता है तो जल कण ठोस रूप में धारण करके ओले के रूप में पृथ्वी पर गिरने लगते हैं। चूँकि जब क्या हो जाता है, तापमान नहीं होता है, तापमान नहीं होता है तो एक प्रकार से यही जल की बूंदें जो होती हैं वो ओस के रूप में ठंडी में गिरने लगती हैं, ठीक है। तो इस तरीके से वर्षा होती है और ओस वगैरह जो होती बर्फबारी वगैरह, ये सब इसी कारण से होती हैं, ठीक है। ये बात आप ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका उन्नीस नंबर प्रश्न है, वर्षा के मुख्य प्रकार बताएं। तो वर्षा बेसिकली कई प्रकार की होती हैं। पहली वर्षा आपकी है, वैसे तो तीन प्रकार की वर्षा मुख्य रूप से होती है। पहली है संवहनीय वर्षा। तो किसी स्थान पर सूर्य की सीधी किरण निरंतर पड़ने के कारण से वायु गर्म होकर के संवहन धाराओं के रूप में ऊपर उठती है और चारों ओर फैल जाती है, जिससे वायु का तापमान गिर जाता है और घनी पवन क्रिया के कारण से मेघ बनने लगते हैं और घनघोर वर्षा होने लगती है। वर्षा मेघ गर्जन और विद्युत चमक के साथ, यानी बिजली चमकने के साथ और एक प्रकार से जो है तड़क धड़क के साथ बारिश होती है। विषुवत रेखीय प्रदेशों में वर्ष भर प्रतिदिन वर्षा जो होती है इसी कारण से होती है, संवहनीय वर्षा। बेसिकली दुनिया में अधिकतर वर्षा संवहनीय वर्षा ही होती है, चूँकि क्या होता है, गर्म हवाएं ऊपर उठेंगी, ऊपर उठकर संघनन होगा, पानी बूंदें बनेंगी, पटापट नीचे गिर जाएंगी, तो ये होती है वर्षा। विषुवत रेखीय प्रदेश मतलब कि जो पृथ्वी का ये इलाका है, बेसिकली ये इलाका, ये ये वाला इलाका, ठीक है, बीच वाला एकदम से इलाका, इसी को विषुवत रेखा कहते हैं, ठीक है। तो इस एरिया में ऐसी ही वर्षा होती है, चूँकि यहाँ पर सूर्य हमेशा लंबवत चमकते हैं और गर्मी खूब पड़ती है, इसलिए पानी दबा करके यहाँ पर बरसता है। दूसरी वर्षा होती है भैया कौन सी? दूसरी होती है चक्रवाती वर्षा, ठीक है। चक्रवाती वर्षा की अगर बात की तो चक्रवात से आंतरिक भाग में जब भिन्न तापमान वाली पवनें आपस में मिलती है, भिन्न तापमान मतलब क्या होता है कि अलग अलग तापमान जिनका है, कोई ठंडी है कोई गर्म है, तो आपस में ठंडी पवनें और उष्ण पवनें, उष्ण माने गर्म पवनें को ऊपर की ओर ढकेलती हैं, तो ठंडी पवनें जो होती हैं नीचे आती हैं और गर्म पवनें ऊपर भागती हैं, और ठंडी जो पवनें या ठंडी हवाएं जो होती हैं वो गर्म हवाएं को ढकेलती हैं ऊपर की ओर। इससे क्या होता है, ऊपर उठ जाने पर पवनें ठंडी फिर से हो जाती हैं और वर्षा करने लगती हैं, इसे चक्रवाती वर्षा कहते हैं, ठीक है। तीसरा होता है वर्षा पर्वतीय वर्षा।
उष्ण आर्द्र पवनों के, उष्ण माने गर्म और आर्द्र माने नमी धारण की हुई, यानी जिनमें पानी भी है और गर्म हवाएं भी हैं। पवनों के मार्ग में यानी हवाओं के मार्ग में किसी अन्य उच्च पर्वतीय भाग के आ जाने से, यानी कि मानते हिमालय पर्वत है और हवाएं उड़ करके जा रही हैं और हिमालय पर्वत आ गए तो उसी से टकरा करके बारिश हो जाती है। तो पवन को बेबस होकर के ऊपर उठना पड़ता है और जब ऊपर उठती हैं तो हवा फिर से ठंडी हो जाती है और वर्षा करने लगती है। इस कारण से पर्वतीय इलाकों में बहुत ज़्यादा वर्षा होती है और इस प्रकार की वर्षा को पर्वतीय वर्षा कहते हैं। ऐसी वर्षा पर्वतोन्मुख ढालों ढालों पर अधिक होती है और पर्वतों मतलब पवनोभिमुख ढालों पर भी, पवन पवन भिमुख ढालों पर यह वर्षा कम होती, पर्वतों पर ज़्यादा होती। ठीक है, ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे। तो कुल मिलाकर के ये वर्षा जो होती है बेसिकली ये तीन प्रकार की होती है, चक्रवाती वर्षा, ठीक है, संघन संवहनीय वर्षा और पर्वतीय वर्षा। बीस नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। भारत के अपवाह तंत्र को कितने भागों में विभाजित किया गया है? अपवाह तंत्र मतलब नदी का एक प्रकार से जो पूरा का पूरा एरिया होता है उसी को अपवाह तंत्र कहते हैं। नदी की जिसमें तमाम छोटी छोटी नदियाँ आकर के मिलती हैं, पूरा का पूरा स्ट्रक्चर नदी का अपवाह तंत्र वो होता है। ठीक है, जैसे गंगा नदी यहाँ से निकलती है तो गंगा नदी में आकर के इधर से यमुना भी मिलती है, तमाम सोन टोंस पता नहीं कौन कौन नदी इधर से सब आकर के मिलती हैं गंगा से। तो पूरा का पूरा ये जो एरिया पूरा का पूरा तमाम नदियों के मिलने से बना, इसी को एक प्रकार से उसका अपवाह तंत्र, यानी कितनी चौड़ी नदियाँ बह रही हैं वही सब अपवाह तंत्र होता है। ठीक है, तो भारत नदी अपने उद्गम स्थल से लेकर के अपने मुहाने तक अपनी सहायक नदियों सहित जल के बहाव या प्रवाह की जिस प्रणाली का निर्माण करती है उसे नदी का अपवाह तंत्र कहते हैं। किसी देश अथवा प्रदेश का अपवाह तंत्र धरातलीय रचना, भूमि के ढाल, संरचनात्मक नियंत्रण, शैलों के स्वभाव, विवर्तनिक क्रियाओं, जल की प्राप्ति तथा अपवाह क्षेत्र के भूगर्भिक इतिहास पर डिपेंड करता है। भारतीय नदी तंत्र का वर्तमान स्वरूप भी नदी विकास की एक लंबी प्रक्रिया का परिणाम है। भूतल की बनावट तथा नदियों के उद्गम के दृष्टिकोण से भारत के अपवाह तंत्र को निम्नलिखित दो वर्गों में बांटा जाता है। एक वे नदियां जो कि हिमालय से निकलती हैं उनका अपवाह तंत्र। हिमालय से गंगा, यमुना, ब्रह्मपुत्र ये सब नदियां निकलती हैं तो इनका, इन नदियों का जो अपवाह तंत्र होता है वो। दूसरी होती है प्रायद्वीपीय नदियाँ। प्रायद्वीप का मतलब क्या होता है? प्रायद्वीप वह भाग होता है जो तीन तरफ से जल से घिरा होता है। अब नीचे यहाँ पर देखिए जो दक्षिणी भारत है यहाँ पर आपका है कौन सा महासागर? यहाँ पर आपका हिंद महासागर। कौन सा महासागर है भैया? हिंद महासागर है। ठीक है, हिंद महासागर यहाँ पर आपका पड़ता है। ठीक है, यहाँ पर आपका पड़ता है कौन सा? सॉरी, बंगाल की खाड़ी। ठीक है, बंगाल की खाड़ी, ये भी एक सागर ही है, बंगाल की खाड़ी। ठीक है, और यहाँ पर आपका पड़ता है अरब सागर, अरब सागर। ठीक है, तो जब कोई एरिया तीन तरफ से जल से घिरा होता है, तीन तरफ से जल से घिरा हो एरिया, कोई भी भूभाग जब तीन तरफ से जल से घिरा होता है तो उस भूभाग को प्रायद्वीप कहते हैं। इसीलिए दक्षिण भारत को प्रायद्वीपीय भारत कहते हैं, क्योंकि दक्षिण भारत तीन तरफ से जल से घिरा हुआ है, इसको इसीलिए इसको प्रायद्वीपीय भारत की संज्ञा दी जाती है।
और कोई एरिया, कोई भी भूभाग जब चारों तरफ से जल से घिरा होता है तो उसको क्या बोलते हैं? जल से घिरा होता है तो उसको क्या बोलते हैं? द्वीप बोलते हैं, छोटा एरिया। लेकिन जब वही, इसीलिए अंडमान निकोबार द्वीप समूह इसको बोलते हैं, क्योंकि अंडमान निकोबार चारों तरफ से जल से घिरा हुआ है, ठीक है, तो ये द्वीप होता है। लेकिन जब कोई बड़ा भूभाग, महाद्वीप किसे कहते हैं? जब कोई बहुत बड़ा भूभाग चारों तरफ से जल से घिरा होता है तो उसको महाद्वीप कहते हैं। जैसे एशिया महाद्वीप, अफ्रीका महाद्वीप, अफ्रीका तो चौतरफा जल से घिरा हुआ है। एशिया महाद्वीप में क्या है, थोड़ा सा यूरोप वाला मसला है, यूरोप इसमें जुड़ा हुआ है, लेकिन बीच में आप देखते हैं भूमध्य सागर से थोड़ा सा अलग होता है, क्लियर। तो इस कारण से ये होते। तो प्रायद्वीपीय नदियाँ मतलब कि जो दक्षिण भारत की नदियाँ हैं बेसिकली, ये नदियाँ एक प्रकार से दक्षिण भारत में जो इधर से बहती हैं, कुछ नदियाँ इस तरीके से बहती हैं, कुछ नदियाँ इस तरीके से इधर आती हैं, ठीक है। तो ये नदियों का पूरा पूरा क्षेत्र बनता है। और जो उत्तर भारत की नदियाँ हैं बेसिकली, वो एक प्रकार से कहाँ से निकलती हैं? हिमालय पर्वत यहाँ पर हैं, बड़े बड़े पर्वत हैं, इन्हीं पर्वतों पर ग्लेशियर हैं। यही ग्लेशियर गर्म, गर्मी इलाका, जब एक प्रकार से गर्मी पड़ती है, यही ग्लेशियर हमेशा पिघलते हैं और पिघल करके बहते हैं नदियाँ, और नदियाँ ऐसे बहती रहती हैं। इधर से चोमायुंगडुंग ग्लेशियर से ब्रह्मपुत्रा नदी निकलती है, इधर से आती है, और ये गंगा नदी है, ये यमुना नदी आकर के मिलती है इससे। सोन, टोंस, गोदा, मतलब तमाम तरह की नदियाँ यहाँ से मिलती हैं, और इस तरीके से आकर के यह नदियाँ बंगाल की खाड़ी में गिर जाती हैं। और इधर की नदियाँ कुछ जा करके यहाँ पर गिरती हैं अरब सागर में, कुछ नदियाँ इधर गिरती हैं, और इस तरीके से पूरा अपवाह तंत्र क्रिएट होता है। तो यही अपवाह क्षेत्र होता है, नदियों का इलाका पूरा का पूरा, उनकी सहायक नदियाँ और उनके जल भराव की क्षमता पूरा। इक्कीस नंबर क्वेश्चन आ चुका, सूखे से बचाव के उपाय बताएं। तो सूखे से बचाव के कई उपाय हैं, ठीक है। पहला उपाय, सूखा एक प्राकृतिक आपदा है जिससे पूर्णतः छुटकारा पाना एक असंभव काम है, परंतु मानव अपने प्रयोगों और प्रयासों से इस विपदा के प्रभाव को कम करने में जरूर सफल हो सकता है। सूखे के प्रभाव को कम करने के कई सारे प्रभाव जो है उचित प्रभाव कर सकते हैं, उचित प्रयास आप कर सकते हैं। पहली बात, यदि किसानों को पहले से कम वर्षा की सूचना दी जाए तो वे कम जल मांगने वाली फसलों का चयन करेंगे, यानी कि ऐसी फसल बोएंगे जिनमें पानी कम लगता है, ठीक है। दूसरी बात, वनों की अंधाधुंध कटाई रोक करके भी वर्षा की अनियमितता पर काफ़ी हद तक अंकुश हम लगा सकते हैं, यानी कि हम एक प्रकार से वनों की कटाई को रोकेंगे तो हम एक प्रकार से वर्षा उस पर एक प्रकार से इस आपदा पर, बाढ़ पर रोक, मतलब कि उस पर सूखा पर रोक लगा सकते हैं। तीसरी बात, सूखाग्रस्त क्षेत्रों में यदि सिंचाई की आधुनिक विधियों का पर्याप्त विकास कर लिया जाए तो सूखे के दिनों में खेतों की सिंचाई करके फसलों को नष्ट होने से बचाया जा सकता है। इसके अलावा सूखाग्रस्त क्षेत्रों में सूखे से अकाल पड़ने की स्थिति में व्यक्तियों तथा पशुओं को मृत्यु से बचाने के लिए खाद्यान्न तथा चारे के सुरक्षित भंडार की व्यवस्था कर दी जाए तो सूखे से आप बच सकते हैं, ठीक है, काफ़ी हद तक। इसके अलावा परिवहन के नवीन साधनों का समुचित विकास किया जाना चाहिए ताकि सूखे के दिनों में प्रभावित लोगों को राहत पहुंचा करके उन्हें भूखमरी से बचाया जा सके और उनके लिए कई व्यवस्थाएं करी जा सकें, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं, बाईस नंबर क्वेश्चन आ चुका है। बाईस नंबर क्वेश्चन है, अपक्षय को परिभाषित कीजिए। अपक्षय क्या है? अपक्षय उन विभिन्न भूपृष्ठीय प्रक्रियाओं का प्रभाव है जो कि चट्टानों के नष्ट होने तथा विघटन होने में सहायक होती हैं, लेकिन इनमें ढीले पदार्थों का बड़े पैमाने पर परिवहन नहीं होना चाहिए। कुल मिलाकर के अपक्षय का मतलब होता है कोई पत्थर है, कोई मृदा है तो अपने स्थान से टूट जाए, अलग हो जाए, कोई शिलाखंड टूट जाए। अब अपक्षय माने होता टूटना। जैसे मान लेते हैं ये ये है, ये मार्क, ये पेन है, अब ये पेन यहीं से अगर टूट जाए, किससे? कोई पानी की कोई धारा यहाँ पर इसके मारे और तोड़ दे, या कोई हवा चले तोड़ दे, या कोई एक प्रकार से भौतिक घटना रासायनिक क्रिया हो जाए टूट जाए, तो ये एक प्रकार से अपक्षय होता है, ठीक है। और अपरदन क्या होता है? अपरदन जो होता है अपक्षय के बाद की क्रिया होती है। अपरदन मतलब कि जब कोई एक मान लो कोई पत्थर था, यहाँ से इसमें दरार पड़ जाए तो ये क्या हो जाएगा, इस तरीके से दो पत्थर बन जाएंगे। अब यही पानी अगर यही आ रहा है, यहाँ पर दरार डालने के बाद में ये एक प्रकार से ये पत्थर नदियाँ अपने साथ बहा करके ले जाएँ आगे, तो वही एक प्रकार से अपरदन हो जाता है, ठीक है। तो अपरदन ये होता है कि नदियों के साथ या जल के साथ उस वस्तु का जो टूटी है वो वो बहे, तो एक प्रकार से अपरदन वो होता है, ठीक है, वो अपरदन होता है। अपक्षय का मतलब केवल टूट जाना, ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। अपरदन जब गतिशील शक्तियों यथा इसे हवा के द्वारा, हिमानियों, ग्लेशियर के द्वारा, नदी के द्वारा, लहरों के द्वारा, भूमिगत जल के द्वारा धरातल पर चट्टानों में तोड़ फोड़ क्रिया की जाती है, उसे अपरदन कहते हैं, ठीक है। चौबीस नंबर क्वेश्चन आ चुका, भूमिगत जल क्या है? भूमिगत जल मतलब जो भूमि के अंदर जल पाया जाता है उसी को भूमिगत जल कहते हैं। भूपृष्ठ के नीचे पाए जाने वाला जल मतलब जो कि चट्टानों के छिद्रों, दरारों और परतों में स्थित होता है, भौम जल उसको कहते हैं या भूमिगत जल कहते हैं, या इसी को अधोभौमिक जल के नाम से भी जानते हैं। पच्चीस नंबर क्वेश्चन से हिमनद से क्या अभिप्राय है? तो पर्वतीय भागों में ऊंचे स्थानों पर स्थित हिम टोपी या हिम क्षेत्र से हिम राशि जब गुरुत्व के कारण से निचले ढाल की ओर सरिता के रूप में प्रवाहित होती है तो उसे पर्वतीय हिमनद कहते हैं। ये बात आप ध्यान रखेंगे। हिमनद का मतलब क्या होता है? ग्लेशियर। बड़े बड़े जो पहाड़ होते हैं वो एक प्रकार से वहीं पर हिम, एक प्रकार से हिमनद होते हैं। हिमनद के बारे में आप शायद जानते हो। हिमनद जो होते हैं ग्लेशियर की अगर बात की है तो जो एक प्रकार से ऊंचे ऊंचे पहाड़, मतलब ग्लेशियर की अगर मैं बात बताऊं तो ग्लेशियर आपको मैं दिखा दे रहा हूँ एक मिनट में, ग्लेशियर बेसिकली होते क्या है, ठीक है। देखिए ग्लेशियर की अगर बात करें, चले मैं सर्च कर रहा हूँ, ग्लेशियर भी आ जाएगा, ठीक है। मैं सर्च कर रहा हूँ गंगोत्री ग्लेशियर, जहाँ से गंगा नदी निकलती है।
देखते ये आपका आ गया गंगोत्री ग्लेशियर, ठीक है। गंगोत्री ग्लेशियर क्या है भाई, इसको थोड़ा सा आपको बता दूं। गंगोत्री हिमनद जो है गंगा नदी का उद्गम स्थल, यानी गंगा नदी यहीं से निकलती है। यह भारत के उत्तराखंड राज्य के उत्तरकाशी जिले में स्थित है। भागीरथी गोमुख स्थान से 25 किलोमीटर लंबे गंगोत्री हिमनद से निकलती है। भागीरथी व अलकनंदा देवप्रयाग संगम, मतलब देवप्रयाग और कर्णप्रयाग, तमाम प्रकार के प्रयाग हैं जिससे एक प्रकार से जो गंगा नदी की सहायक नदियां हैं वो आपस में मिलती हैं, ठीक है। अब बेसिकली यहाँ पर आप चित्रात्मक शैली में देखने का प्रयास करेंगे कि ये है क्या, ठीक है। इसको थोड़ा सा मैं और बड़ा करके आपको दिखाता हूँ ग्लेशियर होते क्या हैं। आज के बाद में आपको ग्लेशियर जो है किसी से पूछना नहीं पड़ेगा और आप ग्लेशियर खुद ही जानोगे कि भाई ग्लेशियर होता क्या है, ठीक है। चले अब ग्लेशियर क्या होते हैं, देखिए सबसे पहली बात देखिए ये आपकी जो है ये शिवालिक श्रेणियाँ है, सीलिंग मतलब कि शिवालिक श्रेणियाँ है। अब ग्लेशियर ये होते हैं। अब ये पहाड़ है, ऊंचे ऊंचे पहाड़ हैं, ठीक है, पहाड़ आपको दिख रहा है। अब यहाँ पर आप देखेंगे सफ़ेद सफ़ेद ये क्यों है? सफ़ेद इसलिए क्योंकि यहाँ पर बर्फ़ के बड़े बड़े चादरें यहाँ पर चढ़ी हुई हैं। अब यही एक प्रकार से जो बड़े ग्लेशियर होते हैं ऊंची ऊंची पहाड़ों पर हैं ये, ठीक है। ये पहाड़ आप देख रहे हैं, ये ये चोटी है, अभी इसको चोटी कहते हैं। और ये गड्ढा जो आ गया यहाँ पर घाटी, आप फिर इधर से थोड़ी ऊंची जाएंगे तो यहाँ पर एक चोटी मिलेगी। इस तरीके से चोटी और घाटी का फंडा चलता रहेगा। अब यहाँ पर सफ़ेद सफ़ेद जो परत चढ़ी यही ग्लेशियर है। जब गर्मी खूब ज़्यादा पड़ती है तो यही ग्लेशियर क्या होते हैं, पिघलने लगते हैं। अब जब यही ग्लेशियर पिघलेंगे तो क्या हो जाएगा, यहीं से पिघलने के बाद में क्या हो जाएगा, गर्मी पड़ेगी तो ये बहेंगे। अब बह करके क्या हो जाएंगे, नदियों का रूप धारण कर लेंगे और इस तरीके से एक प्रकार से नदियाँ बहती रहती हैं। इसीलिए जो ग्लेशियर से निकलने वाली नदियाँ होती हैं ये एक प्रकार से सदानीरा होती है। सदानीरा का मतलब होता है कि हमेशा इसमें जल होता है, जैसे गंगा नदी में हमेशा जल बहता रहता है, यमुना नदी हो गई, गंगा नदी, ब्रह्मपुत्रा नदी, ये सब नदी, ठीक है। तो ये आपकी हो गई। इसके अलावा आप ये देखें, please no shoes in temple, ये देखें, ये एक प्रकार से मतलब कि इसमें जूता पहन के ना आए ऐसा लिखा है, किसी साधु महात्मा ने ये मंदिर बनाया है। और आप देखें कि ये पहाड़ों में पत्थर को रोक रोक करके पत्थर को एक प्रकार इकट्ठा करके बनाया गया है, ठीक है। ये देखें, और ये पहाड़ों पर आप देखेंगे तो ये देखें ऊंचे ऊंचे पहाड़ जो यहाँ पर ग्लेशियर जमे हुए हैं, ठीक है। ये पहाड़ आप देखते हैं मिट्टी खुरदरी है, लेकिन यहाँ पर आप देखेंगे ये बड़े बड़े जो चोटी हैं इन पर आपको मिलेगा चीज़ें जमी हुई, ठीक है। थोड़ा सा और इसको देखने का प्रयास करते हैं। चलें, ये आपका ग्लेशियर। अब यहाँ से यहाँ पर देखें, ऊपर देखें, बादल वादल ऊपर यहाँ पर देखें ये बादल उड़ रहे हैं, ये बादल ही उड़ रहा है, ठीक है। ये बादल यहाँ से उड़ रहे हैं, यहीं से बगल में हवाएं आती हैं, टकराती हैं, गर्म हवाएं अगर हैं टकराई तुरंत बारिश हुई, तुरंत तड़ाक से। या यहाँ पर खूब ज़्यादा घाम हुआ यानी कि धूप हुई, अब जब धूप होती है तो यहाँ पर जो ग्लेशियर के यानी कि बड़े बड़े जो एक प्रकार से बर्फ़ हैं ये सब पिघलते हैं और इस तरीके से ये सब बर्फ़ पिघलने लगते हैं। तो क्या होता है इससे पिघलने से क्या होता है भैया, पिघलने से क्या होता है, पिघलने के बाद में क्या होता है, यहाँ से एक प्रकार से ये सब पिघल करके नीचे आकर के ऐसे बहने लगते हैं। और जो यहाँ से पिघल करके नीचे बहेंगे, ये देखिए ये पानी भरा हुआ है पूरा, ये नदियाँ अब यही प्रकार से बहने लगती हैं और स्वच्छ एकदम से कल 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 पानी बहता है, जैसे खक कल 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 सा बोल रहा, किसलय का आंचल डोल रहा, लो यह भी लतिका भर लाई। तो ऐसे ही एक प्रकार से ग्लेशियर होते हैं। तो ग्लेशियर एक प्रकार से गंगोत्री ग्लेशियर से गंगा नदी निकलती है, यमुनोत्री ग्लेशियर से यमुना नदी निकलती है, ठीक है। ऐसे ही और भी ग्लेशियर्स हैं, ठीक है। ये देखें, ये ग्लेशियर्स आपके, ठीक है। ये मेरू पीक है, मेरू पर्वत, मतलब पीक माने चोटी होती, तो ये चोटी आप देखें इस तरीके से चोटी। यहाँ पर देखिए बर्फ़ के, ये बर्फ़ के जमी हुई बर्फ़। अब ये देखिए घाटी और चोटी क्या होती है, अब यहीं पर एक मिनट समझ लो, ये आपकी हो गई चोटी, ठीक है। ये बीच में आप देखते हैं या करके यहाँ पर एक, यहाँ पर से घाटी बनी है, ये चोटी हो गई, ये गड्ढा, ये घाटी हो गई, फिर ये चोटी आ जाएगी यहाँ तक चोटी, ये घाटी हो गई। ऐसे ही ये चोटी हो गई, ये चोटी देखिए, या फिर बीच में थोड़ा सा घाटी, फिर चोटी, फिर घाटी, यानी कि गड्ढा फिर ऊपर, इस तरीके से। तो इस तरीके के जो पर्वत होते हैं इन्हीं को वलित पर्वत कहते हैं, ठीक है। ये सब मैंने आपको प्रथम सेमेस्टर में समझाया था, लेकिन अब तब डिजिटल बोर्ड नहीं था तो मैं और अच्छे तरीके से आपको समझा देता, ठीक है। यहाँ पर देखिए अब ये ग्लेशियर होते हैं। अब ग्लेशियर यहाँ पर और आपको दिख रहे होंगे ग्लेशियर। देखिए ये आपका ये पत्थर है, ठीक है। ये पत्थर, ये घाटियाँ हैं। अब इस घाटी में देख रहे हैं पानी बह रहा है ऐसे ऐसे, ठीक है। क्यों बह रहा है? चूँकि यहाँ पर से ग्लेशियर से यहाँ पर पानी, मतलब ये बर्फ़ की चादर, ये देखो बर्फ़ चढ़ी हुई है, बर्फ़ चढ़ी है, यही सब पिघलती हैं और इस तरीके से यहाँ से ऐसे ढनक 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 करके पानी बहता है। अच्छा, अपरदन अपक्षय कैसे होता है? देखिए यहाँ से मान लेते हैं पानी बर्फ़ पिघला और यहाँ से पानी बहा। अब पानी बह करके क्या हो जाएगा, देखिए यहाँ से आ रहा तो यहाँ से तोड़ते फोड़ते, यहाँ से काटते पीटते पत्थरों को आएगा, तो वही अपरदन अपक्षय हो जाता है। और इस तरीके से आप देखते हैं ये एरिया जो आप देखते हैं ये कंकड़ी पथरी, इसी के बीच से पानी बहता है, ठीक है। तो भाबर का एरिया भी यहीं पर होता है। भाबर का मतलब ये होता है कि भाई नीचे नीचे पानी बह रहा है, ऊपर ऊपर पहाड़, छोटे छोटे पर्वत, छोटे छोटे टुकड़े, एक प्रकार से पत्थर के बड़े बड़े टुकड़े पड़े होते हैं, नीचे नीचे पानी बह रहा होता है, तो ये होते हैं, ठीक है, ग्लेशियर। इसके अलावा आगे देखिए ये भाई साहब खड़े हुए हैं, फोटो खिंचवा रहे हैं, देखें ये ये होते हैं भाई। अब यहाँ से ये देखिए बर्फ़ के पहाड़ हैं, यहाँ से यहाँ से एक प्रकार से पिघलते हैं बर्फ़, यहीं से बारिश होती है और झर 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 पानी नीचे आता है, मतलब बारिश नहीं होती, ग्लेशियर पिघलते हैं, यानी यही ग्लेशियर होते हैं, यानी जो बर्फ़ के पहाड़ हैं यही ग्लेशियर हैं। जब बर्फ़ के ऊपर, बर्फ़ की पर्वत के ऊपर बड़ी बड़ी चादरें चढ़ जाती हैं तो वही ग्लेशियर कहलाते हैं। ये बह रहा है पानी, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोगों ने ये चीज़ें देखी, ठीक है, बिल्कुल। चले निश्चित तौर पर आपके समझ में आ गया कि भाई ग्लेशियर क्या होते हैं। चले अब आगे बढ़ते हैं और चीज़ों को जानने का प्रयास करते हैं। <coughs> चले तो ये हो गए आपके जो है ग्लेशियर, हिमनद, जिसको आप हिमनद बोलते हो उसी को ग्लेशियर बोलते हैं। तो आपको समझ में आ गया होगा क्या होता है ये। छब्बीस नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, प्रश्न आपका है, प्रश्न आपका, कृषि के मुख्य प्रकार कौन कौन से स्पष्ट कीजिए। कृषि विभिन्न प्रकारों के अनुसार पृथ्वी मतलब विभिन्न प्रकार के अनुसार पृथ्वी के धरातल को अनेक भागों में विभाजित किया जाता है, ठीक है। इन भागों में श्रमिकों की उपलब्धि, पूंजी और व्यवस्था की प्राप्ति, भूमि की किस्म और उसकी उपलब्धि, विविध तकनीकी का प्रभाव आदि के आधार पर कृषि के कई रूप देखने को मिलते हैं। बेसिकली देखिए, पहली कृषि जो होती है वो होती है भैया कौन सी, प्राचीन भरण पोषण वाली कृषि, यानी कि जो पहले होती थी केवल पेट पालने के लिए कृषि करी जाती थी वो कृषि। दूसरी होती गहन भरण पोषण कृषि, यानी जहाँ पर खूब ज़्यादा उत्पादन होता है और पेट पालने के लिए कृषि होती है वो। तीसरी बात भूमध्य सागरीय कृषि, यानी जो भूमध्य सागर के आसपास एरिया में करी जाती है वो। चौथी होती व्यापारिक अन्न उत्पादन कृषि, यानी ऐसे अन्य उत्पादन जो कि एक प्रकार से बेचे जाने वाले होते हैं, ठीक है, वो अन्य। पांचवा व्यापारिक फसल और पशुपालन उद्योग दोनों। छठवां पौध वाली कृषि जो होती है, यानी जो बगाती कृषि या पौधे वाली कृषि। सातवीं होती है व्यापारिक या फसल उत्पादन वाली कृषि, ठीक है, फल उत्पादन वाली, जहाँ पर फल उत्पादन होता है और व्यापार के लिए खास करके कृषि करी जाती है। तो ये कृषि के कई प्रकार हो गए। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, प्रश्न संसाधनों को वर्गीकृत कीजिए। तो प्राकृतिक संसाधन प्रकृति के द्वारा मिलते हैं और कृत्रिम संसाधन मनुष्य के द्वारा बनाए जाते हैं। तो संसाधन दो प्रकार के होते हैं, प्राकृतिक और कृत्रिम, ठीक है। लेकिन यहाँ पर दूसरे तरीके से हम देखेंगे, प्राकृतिक संसाधन प्रकृति प्रदत्त होते हैं, ये पूरे विश्व में समान रूप से नहीं पाए जाते हैं। मानव संस्कृति की प्रगति और विकास इन प्राकृतिक संसाधनों पर ही डिपेंड होता है। संसाधनों का वर्गीकरण कई प्रकार से किया जा सकता है, जैसे कि अधिकार क्षेत्र की दृष्टि से अगर देखें तो भी, पुनः प्राप्ति की दृष्टि से, वितरण की दृष्टि से और प्रयोग की दृष्टि से संसाधन कई प्रकार के होते हैं। इनका सुव्यवस्थित अध्ययन करने के लिए इन्हें कई वर्गों में हम बांट सकते हैं। अब बेसिकली सभी आधारों को ध्यान में रख करके हम संसाधनों को इस तरीके से बांट सकते हैं। पहला पहला आपका है जीवीय और अजीवीय संसाधन, यानी जैविक संसाधन और अजैविक संसाधन। जीवीय मतलब कि जो सजीव हैं, अजैविक मतलब कि जो निर्जीव है। दूसरा पुनः प्राप्ति और आपूर्ति संसाधन, ठीक है, पुनः पूर्ति और आपूर्ति संसाधन, यानी ऐसे संसाधन जिनकी दोबारा से पूर्ति की जा सकती है और ऐसे संसाधन जिनके दोबारा से पूर्ति नहीं की जा सकती, तो उस तरीके से हम बांट सकते हैं। तीसरा संभाव्य और विकसित संसाधन। चौथा कच्चे पदार्थ एवं शक्ति के संसाधन। पांचवा कृषि संबंधित तथा पशुचारणिक संसाधन। छठा खनिज पदार्थ और औद्योगिक संसाधन। ये सब संसाधनों के कई प्रकार हैं जो कि आप नोट डाउन कर सकते हैं। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, फटाफट से आप देखेंगे, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका अट्ठाईस नंबर, उद्यम उद्योगों का आधार है, स्पष्ट करें। तो उद्यम उद्योग का आधार है, विकसित उद्योग देश को समृद्ध और परिवार को उच्च जीवन स्तर प्रदान करते हैं। बिल्कुल। स्वयं उद्योग अनेक प्रकार की प्राकृतिक और मानव निर्मित सुविधाओं पर डिपेंड होते हैं। ऐसी सुविधा या वस्तुओं का विश्व के भूतल पर वितरण असमान और विषम है। साथ ही उद्योग कच्चे माल पर कुछ स्थानीय मांग पर एवं अन्य कुछ विश्वव्यापी मांग अथवा उन्नत तकनीकी के अनुकूल वातावरण में ही विकसित हो सकते हैं। इसी कारण से लोहा इस्पात जो है उसका निर्माण उद्योग मुख्यतः जर्मनी, रूस, जापान, फ्रांस, संयुक्त राज्य अमेरिका आदि में अधिक उन्नत अवस्था में है। कनाडा, नॉर्वे, फिनलैंड और स्वीडन में कागज़ उद्योग, इंग्लैंड, भारत, चीन, दक्षिणी संयुक्त राज्य अमेरिका में सूती वस्त्र उद्योग अधिक केंद्रित हुए हैं। इस प्रकार से किसी स्थान विशेष की अगर बात की जाए तो उस पर विशेष उद्योग के केंद्रित होने की प्रवृत्ति को उद्योगों का स्थानीकरण कहा जाता है। उद्योगों का स्थानीकरण सीधा सीधा मतलब होता है कि भाई उस उद्योग के लिए वहाँ पर सिचुएशन ठीक ठाक थी, इसीलिए वहाँ पर वो उद्योग स्थापित हुआ, ठीक है। तो किसी स्थान विशेष पर विशेष उद्योग के केंद्रित होने की प्रवृत्ति को उद्योगों का स्थानीकरण कहा जाता है। विश्व के समस्त देश समान रूप से उद्योग के स्थानीकरण के लिए अनुकूल नहीं है। अतः किसी प्रदेश में उद्योगों के स्थानीकरण के लिए निम्नांकित कारक अनुकूल होने चाहिए। सबसे पहली बात, किसी जगह पर क्या क्या चीज़ें हों जिससे वहाँ पर उद्योग हो। पहली बात तो अगर उस देश में पूंजी की सुलभता है, पूंजी है तो उद्योग स्थापित होंगे, पहली बात। दूसरी बात, कच्चे माल की निकटता होनी चाहिए, कच्चे माल भी उस एरिया में आसपास मिल जाएँ तब वहाँ पर एक प्रकार से उद्योग स्थापित किए जाएंगे। तीसरी बात, शक्ति के साधनों की निकटता हो, यानी जो पावर मिलती हो, यानी लाइट बिजली जो हो, जिससे भी चलना हो, वो एक प्रकार से उपलब्ध होना चाहिए। चौथी बात, परिवहन के साधनों की सुविधा हो, यानी कि आवागमन के को लेकर के परिवहन यानी परिवहन हो। इसके अलावा बाज़ार निकट हो, वहाँ पर उद्योग होगा। इसके अलावा अनुकूल जलवायु हो, यानी कि ऐसा ना हो केवल गर्मी ही पड़े केवल ठंडी ही पड़े, उस पर्टिकुलर चीज़ के लिए जलवायु भी ठीक ठाक होनी चाहिए। इसके अलावा कुशल और सस्ते श्रमिक मिल जाएँ, यानी कि एक प्रकार से अच्छे श्रमिक और सस्ते श्रमिक मिल जाएँ। इसके अलावा सरकारी संरक्षण मिल जाए, सरकार भी वहाँ की ठीक ठाक हो। इसके अलावा संचार की व्यवस्था हो, फ़ोन वगैरह चल रहा हो, सिस्टम पूरा बातचीत करने का, और पूर्व मतलब कि पूर्वारंभ का लाभ हो। पूर्वारंभ का मतलब एक प्रकार से यानी कि आपको लाभ दिखे कि भाई हमारा हम उद्योग यहाँ पर स्थापित करेंगे तो हमें लाभ होगा। तो ये तमाम प्रकार के उद्योगों के स्थानीकरण के कारक हैं जो कि यहाँ पर लिखे हुए हैं, तो ये ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते हैं और भी चीज़ों को जानने का प्रयास करते हैं। फटाफट से आप लोग वीडियो को देखेंगे। चलें, अजैविक संसाधन कौन से होने होते हैं स्पष्ट करें। अजैविक संसाधन तो देखें, अजैविक संसाधन की अगर बात की जाए यानी कि नॉन लिविंग जो रिसोर्सेस होते हैं, अजैविक संसाधनों के अंतर्गत धरातल आता है, चट्टानें आती हैं, वायु है, जल है, खनिज है, ईंधन है, धातुएं हैं, भवन निर्माण के पत्थर वगैरह हो गए, ये सब एक प्रकार से अजैविक संसाधन है। मानव ने सदैव इनका उपयोग वस्तुएं बनाने के लिए या शक्ति की प्राप्ति के लिए किया है। वायु न केवल उसके जीवित रहने के लिए अमृत तुल्य है मनुष्य के, वरन इससे वायु शक्ति तथा एक प्रकार से नत्रजन यानी कि नाइट्रोजन जो होता है उस वो भी प्राप्त किया जाता है। जल का उपयोग पीने या कृषि के अतिरिक्त जल मतलब शक्ति उत्पादन में भी किया जाता है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं पे जल या खनिज, ईंधन, ये तमाम प्रकार की धातुएं, ये सब अजैविक संसाधन है और मनुष्य के लिए बहुत उपयोगी हैं। इन दोनों संसाधनों के बीच की स्थिति मिट्टी की है, जिसके अभाव में ना तो पेड़ पौधे ही पनप सकते हैं और ना ही पवन, ना ही मानव को पौष्टिक पदार्थ ही प्राप्त हो पाते हैं। अतः प्राकृतिक संसाधनों में मिट्टी का महत्व भी सर्वाधिक होता है। वे दोनों प्रकार के संसाधनों संसाधन ही किसी भी देश की वास्तविक संपत्ति माने जाते हैं। मानव उपयोग के लिए यह संसाधन अनेक प्रकारों और रूपों में उपलब्ध होते हैं, किंतु विभिन्न मानव समूहों के लिए इनका महत्व उनकी सभ्यता के विकास के चरणों के अनुरूप ही होता है।
जैसे सहस्त्रों हजारों वर्षों तक ये संसाधन मानव के पिछड़े होने के कारण से सुसुप्त रहे। अतः ऐसे संसाधन को सुसुप्त संसाधन भी कहा जाता है, क्योंकि जब मनुष्य ज्ञानी होगा तभी इन संसाधनों का उचित उपयोग कर पाएगा। ठीक है, आगे देखते हैं। तीसवा नंबर प्रश्न आपके स्क्रीन पर आ चुका है। तीस नंबर क्वेश्चन है, प्रश्न कुटीर और लघु उद्योगों में अंतर बताएं। कुटीर उद्योग और लघु उद्योग क्या है? देखिए कुटीर उद्योग की अगर बात करें तो कुटीर उद्योग मुख्यतः परिवार के सदस्यों के सहयोग से चलाए जाते हैं, जबकि जो लघु उद्योग होते हैं वो श्रमिक कार्य करते हैं, उनमें सामान्यतः श्रमिक काम करते हैं। ठीक है, कुटीर उद्योग छोटे होते हैं। कुटीर उद्योगों में मानव के हाथों का प्रयोग किया जाता है, जबकि लघु उद्योगों में उत्पादन मशीनों के द्वारा भी किया जाता है। ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। अगला अंतर ये है दोनों में, देखिए तीसरा अंतर है कि जो कुटीर उद्योग होता है, कुटीर उद्योगों में स्थानीय मांग की पूर्ति की दृष्टि से परंपरागत वस्तुओं का उत्पादन किया जाता है, जबकि लघु उद्योगों में वस्तुओं का उत्पादन एक बड़े क्षेत्र की मांग को पूरा करता है। ठीक है, इसके अलावा कुटीर उद्योग की अगर बात करें तो कुटीर उद्योग जो होते हैं छोटे उद्योग होते हैं बेसिकली, और कच्चे माल की आपूर्ति सामान्यतः स्थानीय स्तर पर करते हैं, जबकि लघु उद्योगों में कच्चे माल की आपूर्ति बाहर से आयातित माल के द्वारा होती, बाहर से माल खरीद करके आता है और उसके बाद में उसमें बनाया जाता है। पांचवा अंतर ये कि कुटीर उद्योगों में तैयार माल जो होता है, कुटीर उद्योगों में तैयार माल के लिए बाजार स्थानीय होता है, जबकि लघु उद्योगों में निर्मित माल का बाजार विस्तृत होता है, अर्थात दूरस्थ बाजारों में भी यहाँ पर का माल बना हुआ इस कंपनी का भेजा जाता है। ठीक है, लघु उद्योगों का ये ध्यान रखेंगे। इकतीस नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप देखेंगे। प्रश्न है खनिजों का महत्व बताइए। तो वर्तमान युग में खनिज पदार्थों का महत्व बहुत अधिक बढ़ गया है, क्योंकि जिस देश में खनिज पदार्थों का अभाव मतलब अथाह भंडार उपलब्ध है, वही देश आज विश्व में सबसे अधिक आर्थिक, औद्योगिक और व्यापारिक उन्नति करने में सफल हो सका है। संयुक्त राज्य अमेरिका, रूस, Ukraine, England, Germany, France, Belgium और जापान जैसे ऐसे ही राष्ट्र हैं जिन्होंने अन्य देशों की अपेक्षा अधिक उन्नति की है। आधुनिक सभ्यता बहुत अंशों तक खनिज पदार्थों पर डिपेंड है, निर्भर है। कृषि, उद्योग, परिवहन और संदेश वाहनों आदि सभी का विकास खनिज संपदा पर ही अवलंबित है। खनिज पदार्थों की खोज के कारण ही आज विश्व के उष्णतम मरुस्थल पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया, सऊदी अरब तथा ठंडे मरुस्थल इलाकों में विशेष करके अलास्का वगैरह का आर्थिक विकास संभव हो सका है। क्योंकि जब एक प्रकार से खनिज नहीं होंगे तो एक प्रकार से मनुष्य का विकास नहीं होगा। खनिज जितने ज़्यादा जहाँ पर होंगे उतना ज़्यादा उस देश का विकास होगा। ठीक है, सऊदी अरब वगैरह में क्या है, पेट्रोलियम है, खनिज संसाधन ही है, उसकी वजह से आज वो दुनिया भर में एक प्रकार से अपना लोहा मनवाता है। लोहा क्या मनवाता है, लेकिन हाँ जो है कहीं ना कहीं पे पेट्रोलियम अगर लेना है तो भाई सऊदी अरब वगैरह या जो गल्फ मतलब कि जो गल्फ कंट्रीज़ हैं, खाड़ी देश हैं, उनका साथ लेना पड़ेगा। लंबे समय तक परिवर्तनीय परिवर्धनीय संसाधनों संसाधन कौन से होते हैं? तो वे संसाधन होते हैं ये जिन्हें विज्ञान के सहारे एक लंबे समय तक उपयोगी बनाए रखा जाता है। जैसे कि उनकी गुण वृद्धि की जा सकती है। जैसे कि भूमि की उर्वरक शक्ति को जल आदि दे करके उपजाऊ बनाए रखा जा सकता है। संरक्षण के द्वारा मछली, जीव जंतुओं और वनों को सुरक्षित रखा जा सकता है। तो ये सब लंबे समय तक परिवर्धनीय संसाधन है जो कि उनको आप बनाए रख सकते हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। अगला क्वेश्चन आ चुका है तैंतीस नंबर प्रश्न आप देखेंगे भाई। प्रश्न है मानवीय संसाधन किसे कहते हैं? तो प्राकृतिक संसाधनों के अतिरिक्त मानवीय संसाधन भी महत्वपूर्ण होते हैं, क्योंकि बिना मानव श्रम के प्राकृतिक संसाधनों का कोई मूल्य नहीं होता। मानव ही अपने वातावरण में परिवर्तन करके उनमें पाए जाने वाले पदार्थों को अपनी आवश्यकता के लिए उपयोग में लाता है और उसी के परिश्रम के फलस्वरूप आज विश्व में कहीं कृषि वस्तुओं का उत्पादन किया जाता है तो कहीं खनिज पदार्थों का दोहन किया जाता है और कहीं निर्माणी उद्योग का एक प्रकार से विकास संभव हो पाया है। पृथ्वी पर प्राप्त होने वाले प्राकृतिक संसाधनों का उपयोग करने के लिए मानव के विचार, उसके संगठन और श्रम की आवश्यकता पड़ती है और इसलिए एक प्रकार से ज़रूरी होता है कि तमाम प्रकार की चीज़ें। तो इस तरीके से ये मानवीय संसाधन होते हैं। तो इस तरीके से मैंने आपको कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में समझाया, बताया, ठीक है। बाकी मैं फिर से आपको एक प्रकार से बताऊंगा नेक्स्ट वीडियो में, ओके। आप सभी लोग एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर अगर नए आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, चूँकि इसी प्रकार से वीडियोज़ मैं देता रहता हूँ। एक वीडियोज़ मैं और दूंगा इसको लेकर के, जिसमें भारत के बारे में बताऊंगा, भारत की अवस्थिति विस्तार भी आपको समझाऊंगा, ठीक है। भारत का क्षेत्रफल वगैरह आपको बताऊंगा, भारत के पड़ोसी देशों के बारे में आपको समझाने का प्रयास करूंगा। पड़ोसी देश तो ऐसे आप जान ही रहे होंगे भारत के। एक मिनट में अगर मैं आपको समझाना चाहूँ तो आइए समझने का प्रयास करते हैं। भारत के पड़ोसी देशों को थोड़ा सा अगर मैं आपको दिखा दूँ, देखें, हाँ, चलें भारत के मैप को ही आपको दिखा दूं ताकि आपको आ, समझ में आ जाए सारी चीज़ें, ठीक है। ये देखें खुल रहा है, बस दो मिनट रुकें। देखें ये एक प्रकार से ये पॉलिटिकल इंडियन मैप है, इसको मैं एक मिनट में आपको समझा दे रहा हूँ, इसको लेकर के आपको परेशान बिल्कुल भी नहीं होना है। देखिए चलें, ये आपका देखें, ये आपका पूरा का पूरा इंडिया है, क्लियर। अब इंडिया में यहाँ पर चीज़ें आपको थोड़ा सा समझा समझाने का मैं प्रयास करता हूँ कि भाई आपसे पड़ोसी देशों के बारे में पूछ सकता है, ये सब पूछ सकता है, अवस्थिति विस्तार पूछ सकता है। देखिए इंडिया की अगर बात किए तो यहाँ पर देखेंगे अफगानिस्तान की कुछ सीमा जो है यहाँ पर एक प्रकार से भारत से टच करती है, क्योंकि भारत का ये एरिया जो है बेसिकली भारत का ये वाला एरिया, ठीक है, ये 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 एरिया, ये एरिया, ठीक है। एक मिनट रुकेंगे थोड़ा सा, भारत का जो ये एरिया है, ये एरिया, ये इसको बोलते हैं पीओके, यानी पॉक ऑक्यूपाइड कश्मीर। कुछ एरिया भारत का जो है वो चाइना के अंडर में है, वो इसको बोलते हैं सीओके, यानी कि चाइना ऑक्यूपाइड कश्मीर। तो कश्मीर में बेसिकली जो कि चाइना इधर से है, चाइना जो है ये भारत का एक प्रकार से इधर से मतलब भारत का पड़ोसी देश है। इधर से पाकिस्तान की सीमा एक प्रकार से आप देखते हैं जम्मू कश्मीर से लेकर के, ये देखिए जम्मू कश्मीर से लेकर के पंजाब, ये पंजाब का एरिया है पूरा, ठीक है, पंजाब हो गया, ये दिल्ली आपकी है, ये उत्तर प्रदेश आपका है, ठीक है, और ये राजस्थान है आपका, जयपुर पिंक सिटी के नाम से जाना जाता है। तो राजस्थान पूरा सीमा साझा करता है, गुजरात भी सीमा साझा करता है पाकिस्तान से। तो इस तरीके से पाकिस्तान, अफगानिस्तान, ठीक है, और इसके अलावा चाइना, और ये अपना नेपाल, ठीक है, ये भूटान, ये बांग्लादेश, ठीक है, ये म्यांमार यानी बर्मा, और इसके अलावा इसके अलावा अगर मैं आपको और दिखाऊं तो ये देखें, ये आपका होता है। और ये आपका दक्षिण भारत में अगर आप देखेंगे, दक्षिण भारत में कोई देश आपका सीमा साझा करने वाला उतना ज़्यादा नहीं है। यहाँ पर जो लक्षद्वीप समूह है इसके नीचे आप आएंगे तो यहाँ पर मालदीव है जो कि जलीय सीमा साझा करता है भारत के साथ। इसके अलावा यहाँ पर अंडमान निकोबार द्वीप समूह है अपना, ठीक है, इंडिया के अंडर में ही है, ठीक है। तो ये एक प्रकार से आप जान पाए। यहाँ पर आपका ये बे ऑफ बंगाल, बंगाल की खाड़ी इधर है, और ये आपका है अरेबियन सी, ये आपका है हिंद महासागर, इंडियन ओशिन जिसको इंडियन ओशिन कहते हैं, हिंद महासागर है। श्रीलंका भी भारत कहाँ है, श्रीलंका जलीय सीमा साझा करता है भारत से, ये एक प्रकार से, ठीक है, ये भारत से सीमा साझा करता है, भारत का पड़ोसी देश है श्रीलंका, ध्यान रखेंगे, ठीक है। ये अपना तमिल, ये तमिलनाडु राज्य है, ये केरला है, ठीक है, ये कर्नाटका है, ठीक है, ये कौन सा राज्य है, ये कर्नाटका है, ये कर्नाटक है, ठीक है। यहीं पर गोवा आपका ये पड़ता है, ये मुंबई पूरा यानी महाराष्ट्र, महाराष्ट्र इतना लंबा ये महाराष्ट्र है। अब महाराष्ट्र में मुंबई यहाँ पर है, ठीक है, टापुओं पर है, ठीक, क्लियर, ये बात ध्यान रखेंगे। ये अपना आंध्र प्रदेश है, ठीक है, ये आंध्र प्रदेश है। ऐसे ही अगर आप देखेंगे ये, ये तेलंगाना है, ठीक है, तेलंगाना आंध्र प्रदेश पहले एक ही में था पूरा ये वाला एरिया, लेकिन अब अलग-अलग हो गया है। ये अपना छत्तीसगढ़ है, ये उड़ीसा है, ये झारखंड है, ये वेस्ट बंगाल है, यानी पश्चिम बंगाल, ये मध्य प्रदेश है, गुजरात है ये, ठीक है। ये चीज़ें आपको समझ में चीज़ें आनी चाहिए। इसके अलावा जो ये गुजरात हो गया, राजस्थान हो गया, ये दिल्ली है, ये आपका ये उत्तराखंड है, ये उत्तर प्रदेश है पूरा हरा वाला, ये बिहार है, बिहार से झारखंड, वेस्ट बंगाल, ये बांग्लादेश है, ठीक है। ये आपका सिक्किम पड़ता है यहाँ पर, ठीक है, सिक्किम ये है। और यहाँ पर आपका अरुणाचल प्रदेश, ये वाला एरिया अरुणाचल प्रदेश का है, नागालैंड ये है, ठीक है। इसके अलावा मणिपुर आपका ये वाला है, हरा वाला, ठीक है। मिजोरम आपका ये गुलाबी वाला है, क्लियर, ये बात ध्यान रखेंगे। असम आपका ये पीला वाला जो एरिया पूरा पीला वाला पड़ रहा है, ये वाला, ये पूरा पंजे की भांति, ये बीछी के आकार का वो है। और मेघालय यहाँ पर थोड़ा सा छोटा सा पड़ता है मेघालय, ठीक है। यहाँ पर मेघालय ये वाला एरिया मेघालय का है, ठीक है, मेघालय ये है, ठीक है। ये मणिपुर आपका ये है, और नागालैंड आपका ये जो ये वाला नागालैंड है, क्लियर, ध्यान रखेंगे इस तरीके से। छत्तीसगढ़ ये वाला अपना है। तो इस तरीके से ये राज्य है भारत के, तो इसको आपने समझ लिया। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए। इसी प्रकार से अपना प्यार हमेशा बनाए रखेंगे। Okay, good night, I love you. बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा सभी दोस्त।